Hello and welcome to great online academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज का जो वीडियो है इसका सभी लोग बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे और इस वीडियो को बनाने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लिया गया है। रिसर्च टीम ने हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से जो हमारा marketing का बचा हुआ पोर्शन था उसको कंप्लीट करके एक ऐसा स्टडी मटेरियल आपके लिए तैयार किया है। इसके बाद आपको marketing में जो भी टॉपिक्स बचे थे, जो भी आप अलग-अलग जगह से पढ़ रहे हैं, अलग जगह जगह पढ़ने में आपको जितना टाइम खर्च हो रहा है, वो सभी कंटेंट marketing जो हमारा है उसको हमारी रिसर्च टीम ने एक ही वीडियो में कंपाइल करके आप लोग के लिए बनाया है। तो ये जो हमारा कंटेंट है इसको बनाने के लिए जो इतने दिन के बाद हमारा वीडियो आ रहा है, आप लोग समझ सकते हैं कि हमने बहुत ही ज़्यादा इसके लिए मेहनत किया, आपका जो marketing है टाइम पे ख़त्म हो जाए, इसलिए इस वीडियो को हमने बहुत ही एक साथ बना के एक ही वीडियो में मैक्सिमम कंटेंट को कवर करने की कोशिश की है। तो ये वीडियो आप लोग बिल्कुल ध्यान से देखिए। इसके बाद जो है आपका marketing एक तरीके से ख़त्म हो जाएगा। एक दो टॉपिक जो बचती हैं उस पर मैं एक वीडियो बत-, बना दूंगा, जैसे कि ब्रांडिंग और जो टैग लाइंस है, अलग-अलग कंपनी की टैग लाइंस जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसको मैं एक लास्ट छोटे से वीडियो में लेके आऊँगा। इकोनॉमिक्स के भी कुछ ऐसी छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, वो सभी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। ये लगभग जो आपका marketing है इस वीडियो के बाद आपका 95% कंप्लीट हो जाएगा। तो इस वीडियो के सभी पॉइंट्स, सभी चीज़ें आप लोग बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो। तो चलिए हम लोग सबसे पहले ये जानते हैं कि हम लोग क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग 10 Basic types of marketing को डिस्कस करेंगे। एग्जाम में बेसिक टाइप्स ऑफ marketing से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि ये वाली marketing जो है इसका नाम क्या है, या इस marketing टाइप में इसके फीचर क्या है, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। जैसे गुरिल्ला marketing, वायरल marketing हो गई, डायरेक्ट marketing क्या है, री मार्केटिंग, ओवर मार्केटिंग, इस तरह के क्वेश्चन जो है एग्जाम में बहुत ज़्यादा आने के चांसेस रहती हैं और पिछले बार भी आया था। तो उसको हम सभी चीज़ों को एक साथ समझेंगे 10 Basic types of marketing में। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे 5 Digital Marketing types. Digital marketing में बहुत ही बड़ा सिलेबस है जिसमें एफिलिएट marketing, वायरल marketing, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो Digital Marketing के 5 ऐसी चीज़ों को हम लोग समझेंगे जिससे हम लोग को Digital Marketing से जो भी क्वेश्चन आते हैं वो आसानी से बन जाए। Digital Marketing से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस एग्जाम में बन सकते हैं। इसकी एक एक चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, इसलिए कंप्लीट डिटेल में हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे Digital Marketing को।
Digital marketing आज के समय में सबसे एडवांस टाइप ऑफ marketing है और इसका ही इस्तेमाल पूरी दुनिया आज के समय में कर रही है। जो भी हमारे पुराने तरीके थे आउटबाउंड marketing, ये सब चीज़ें अब धीरे-धीरे बंद हो रही हैं। अब इनबाउंड marketing का ज़माना आ गया जिसमें Digital Marketing बहुत ही अहम भूमिका निभाता है। तो इस सभी चीज़ों को हम लोग समझेंगे। इसके बाद हम लोग जानेंगे Vertical Marketing System, किस तरीके से कंपनियां अपने प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाती हैं और जो फ्रेंचाइजी वगैरह होती है ये कब दी जाती है और किस तरीके से इनको मैनेज किया जाता है। ये सारी चीज़ें Vertical Marketing System में मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद हम लोग बात करेंगे Market Driven Strategy की। इसके पहले मैंने आपको थर्ड वीडियो में कस्टमर ड्रिवन स्ट्रेटजी के बारे में बताया था। तो कस्टमर ड्रिवन स्ट्रेटजी कस्टमर को ध्यान में रखते हुए बनाई जाती है। Market Driven Strategy जो, जो होती है वो मार्केट में उतरने का तरीका है, किस तरीके से मार्केट में उतरना है। फिर इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे Product/Market Expansion Grid. Market में उतरने के बाद हम लोग को मार्केट में ग्रोथ करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम लोग एक मैट्रि-, मैट्रिक्स का इस्तेमाल करेंगे, एनसॉफ मैट्रिक्स। एनसॉफ मैट्रिक्स से हम लोग किसी भी मार्केट में ग्रो कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम लोग जानेंगे Marketing Process Management कैसे किया जाता है। ग्रोथ करते करते हम लोग को सारे मार्केटिंग के प्रोसेस को अच्छे से मैनेज करना पड़ेगा, वरना हमारी जो ग्रोथ है वो पूरी तरीके से डाउन चली जाएगी। तो ये पूरा जो प्रोसेस है मार्केटिंग का, एक सिंगल वीडियो मैं आपको बताऊंगा। इसको बिल्कुल ध्यान से आप लोग सुनिए, बिल्कुल ध्यान से समझिए। और अगर आप लोग नोट्स भी बनाना चाहते हैं तो नोट्स बना लीजिए। वैसे पीडीएफ में सभी चीज़ें लिखी रहती हैं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाता है, आप लोग लिंक से हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो नोट्स अगर आप बनाना चाहते हैं तो इसकी ज़रूर बनाएगा, क्योंकि एक वीडियो बहुत ही डिटेल में बहुत ही अच्छे तरीके से मैं आपको एक एक चीज़ें बताऊंगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। चले तो 10 टाइप्स ऑफ बेसिक marketing से हम लोग लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा है डायरेक्ट marketing. डायरेक्ट marketing क्या होता है? देखिए इसमें क्या किया जाता है, सबसे पहले कोई भी कंपनी अपने कस्टमर बेस में से ऐसे प्री सेलेक्टेड कस्टमर्स को निकालती है जिनको उनको पता होता है कि ये प्रोडक्ट वो खरीद सकते हैं। जैसे कि कोई प्रोडक्ट अगर हाई कॉस्ट का है तो कंपनी कोशिश करेगी उनको इनोवेटर्स को बेचने की। अगर वो प्रोडक्ट इनोवेटर्स के हिसाब से बनाया गया है तो वो प्रोडक्ट सबसे पहले इनोवेटर्स को अप्रोच किया जाएगा और उनसे कंप्लेन वगैरह भी रजिस्टर की जाएगी, सब तरीके का फीडबैक लिया जाता है ताकि कंपनी जो भी अपना मार्केटिंग कैंपेन बनाएगी आगे चल के उसमें भी उसकी सहायता उसको हो सके। डायरेक्ट marketing का सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल किया जाता है वो मार्केटिंग कैंपेन के पहले एक टेस्ट मार्केटिंग बनाने के लिए किया जाता है।
जब भी हम लोग मार्केट में उतरते हैं उसके पहले या मार्केटिंग कैंपेन बनाते हैं तो उसके पहले हम लोग एक टेस्ट मार्केट क्रिएट करते हैं जिसमें हम लोग एकदम सिमिलर वही माहौल क्रिएट करने की कोशिश करेंगे जो हमको मार्केट में देखने को मिलने वाला है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग अपने प्रोडक्ट को वहाँ बेचने की कोशिश करते हैं जहाँ पे हम जानते हैं कि वो बिक सकता है। तो डायरेक्ट मार्केटिंग सबसे पहले प्री सेलेक्टेड कस्टमर्स के लिए की जाती है। इसमें या तो उनको टेली मार्केटिंग के जरिए यानी कि टेलीफोन, फैक्स, इन सब के जरिए सबसे पहले अप्रोच किया जाता है, या तो उनके पास डायरेक्ट सेलिंग की जाती है, डायरेक्टली जाके उनको सेलिंग करते हैं, या कूपनिंग, उनको खास तरीके का कूपन प्रोवाइड किया जाता है कि अगर आप, आप हमारे ये प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आप इतना परसेंट डिस्काउंट पा जाएंगे, इसलिए आप हमारा प्रोडक्ट खरीद लीजिए। या फिर ब्रॉडकास्ट फैक्सिंग, इस तरीके की चीज़ की जाती है जिससे आपको फैक्स तुरंत ही पहुंच जाता है। आप ये देख सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए बनाया गया है। ये सारी चीज़ें उन्हीं लोग के लिए की जाती है जिनको कंपनियां जानती हैं कि वो प्रोडक्ट वो आराम से इस प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। इसलिए डायरेक्ट मार्केटिंग एक सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ मार्केटिंग है जिसमें हम प्री सेलेक्टेड कस्टमर को ईजिली कोई भी सामान बेच सकते हैं। इसीलिए बहुत सारे लोग डायरेक्ट मार्केटिंग को डायरेक्ट रिस्पॉन्स मार्केटिंग भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली रिस्पॉन्स हमको देखने को मिलता है। जैसे कि आप मान लीजिए आपने कोई एक ऐसा पोस्ट डाला फेसबुक पे जिसको आप शेयर करना चाहते हैं, तो अगर आप उस पोस्ट को अलग-अलग लोगों को मैसेज करके ये बोलें कि आप हमारे पोस्ट को लाइक कीजिए, तो ये आप जानते हैं कि वो जो लोग जिनको आप जानते हैं कि ये हमारे पोस्ट को लाइक करेंगे, अगर आप सिर्फ उन्हीं को वो पोस्ट भेजते हैं तब वो आपका डायरेक्ट मार्केटिंग हो जाएगा। बट अगर आप सबको भेजेंगे तो वो डायरेक्ट मार्केटिंग नहीं है। पहले आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कौन से लोग हमको इस तरीके का रिस्पॉन्स दे सकते हैं जिसके, जिससे कि हमको इनिशियली बहुत ही ज़्यादा बूस्ट मिले। अगर आप उस पोस्ट को सिर्फ पोस्ट करके छोड़ देते हैं तो वो आपका एक इनडायरेक्ट मार्केटिंग है। आप लोगों को बता तो रहे हैं बट डायरेक्टली अप्रोच नहीं कर रहे हैं। इनडायरेक्ट मार्केटिंग इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे। डायरेक्ट मार्केटिंग में आप लोग समझ गए होंगे, हम एक प्री सेलेक्टेड कस्टमर को टारगेट करके उनको ही डायरेक्टली अप्रोच करते हैं, हम सबको अप्रोच नहीं करते। तो ये एक तरीके की निश मार्केटिंग है, इसमें सिर्फ कुछ ही लोगों को अप्रोच किया जाता है ताकि हमको इनिशियली जो भी फ़ायदा चाहिए या मार्केटिंग कैंपेन के लिए जो स्ट्रेटजी बनानी है वो ईजिली हम लोग बना सकें। चलिए अब हम लोग समझते हैं पर्सनलाइज या इंडिविजुअल मार्केटिंग क्या होता है। देखिए जैसे डायरेक्ट मार्केटिंग अभी हम लोग ने पीछे पढ़ा, उसमें क्या है, हमने कुछ प्री सेलेक्टेड कस्टमर को अपने प्रोडक्ट के बारे में बताया। अब अगर इन प्री सेलेक्टेड कस्टमर में से हम किसी एक खास इंसान को चुन लें जिनको हम वो प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं, या अगर हमको पता है कि ये प्रोडक्ट अगर इस इंसान ने खरीद लिया तो हमको हाई कॉस्ट का रेवेन्यू होगा, हमको ज़्यादा रेवेन्यू इस इंसान से मिलने वाला है, तो हम अपना पूरा फोकस उस इंसान के लिए अपना लगा सकते हैं। तो इंडिविजुअल मार्केटिंग इसी तरीके के लोगों के लिए की जाती है जिससे किसी भी कंपनी को उम्मीद होती है कि यहाँ से हमको ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। जैसे कि आप किसी सिनेमा हॉल में देखते होंगे कुछ एक ऐसी खास सीट्स होती हैं जो किसी एक पॉलिटिशियंस के लिए रिजर्व कर दी जाती हैं, या कुछ ऐसे खास लोग होते हैं जिनके लिए वो सीट्स रिजर्व रहती हैं। तो इस तरीके के कॉस्ट वो लोग पहले से ही उनको दिए रहते हैं कि जब भी आपका फर्स्ट डे फर्स्ट शो होगा तो इस सीट पे आकर हम ही बैठेंगे। तो ये क्या है, एक इंडिविजुअल मार्केटिंग है। इसके बदले कोई भी कंपनी ज़्यादा चार्ज कर सकती है, क्योंकि हम आपको इंडिविजुअली एक ऐसी सर्विस दे रहे हैं जो हम किसी और को नहीं देने वाले। तो इंडिविजुअल मार्केटिंग से हमको हाई रेवेन्यू होता है, पहली चीज। प्लस इंडिविजुअल मार्केटिंग हमको हेल्प करती है कस्टमर को रिटेन करने में। सीआरएम में आप लोग ने कस्टमाइजेशन और पर्सनलाइजेशन पढ़ा होगा, समीर सर ने पढ़ाया है। तो कस्टमाइजेशन में कोई भी जो बड़ी कंपनियां होती हैं, जो ओल्ड इकोनॉमी है, वो क्या करती हैं, कस्टमर को खुद से कहती हैं कि आप अपने हिसाब से प्रोडक्ट को सेलेक्ट कर लीजिए। वो भी एक तरीके की पर्सनलाइज्ड मार्केटिंग है जो इसलिए की जाती है कि कस्टमर हमारे पास रिटेन रहे। उसी तरीके से पर्सनलाइजेशन किया जाता है। जब कोई नई इकोनॉमी होती है तो वो एक एक कस्टमर को पकड़ के उनको सामान बेचती है, ताकि एक एक कस्टमर जो है हमारे लिए वैल्यूएबल बन सके और हम उसके लाइफ में कुछ ऐसी वैल्यूज ऐड करें जिससे उसका फायदा हो। तो इंडिविजुअल मार्केटिंग हमेशा ऐसे कस्टमर रिटेंशन को बनाने के लिए की जाती है जिससे कंपनियां चाहती हैं कि ये कस्टमर अगर हमारे पास रहा तो हमारे कंपनी को सस्टेन करने में दिक्कत नहीं होगी। आई होप आप लोग इसको समझे होंगे। अब इसी तरीके से जो हमारी थर्ड टाइप की मार्केटिंग है वो है इनडायरेक्ट मार्केटिंग। इनडायरेक्ट मार्केटिंग जैसे डायरेक्ट मार्केटिंग है उसी तरीके से जस्ट अपोजिट इनडायरेक्ट मार्केटिंग। जैसे आपने फेसबुक के पोस्ट को अलग-अलग लोगों को शेयर किया था जहां आपको पता था कि ये लोग हमारे पोस्ट को लाइक करने वाले हैं। इनडायरेक्ट मार्केटिंग क्या होगी, आपने उस पोस्ट को किया, आपने किसी चीज का ऐड डाला हुआ है बट आपने किसी को कहा नहीं, बट जिसको भी वो पोस्ट दिख रहा है वो समझ रहा है कि आप इस चीज का एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं। तो इनडायरेक्ट मार्केटिंग में आप किसी को बताते नहीं कि हमारे पास ये प्रोडक्ट है आप खरीद लो, बट आप इनडायरेक्टली उनके आसपास घूमते रहते हो। जैसे कोई अगर तीसरा पर्सन भी कोई फेसबुक पे पोस्ट डाला तो आपने उस पर कमेंट कर दिया, जैसे कि उसने पोस्ट डाला कि गोइंग टू मुंबई, तो आपने डाल दिया कि I have stayed in this Mumbai hotel and it was a very good and 5 star rating, ठीक है। तो अगर वो 5 स्टार रेटिंग आपने वहां कमेंट में डाला है और उस इंसान ने उसको पढ़ा तो उसके दिमाग में एक बार ये बात आएगी कि क्यों ना मैं भी इस जगह पे जाऊं, बट डायरेक्टली आपने उसको ये बात नहीं बोली कि तुम इस जगह पे जाना और इस जगह पे स्टे करना, बट आपने उसके मन में एक तरीके के ऐसी चीज डाल दी, एक ऐसी जो क्यूरियोसिटी होती है लोगों के अंदर वो उसके अंदर आपने डाली, जिसकी वजह से वो इंसान ये सोचेगा चलो इस होटल को चेक कर लेते हैं। तो यही होगी इनडायरेक्ट मार्केटिंग, बिना कुछ बोले अगर आप वहां तक अपना संदेश पहुंचा दें तो वो होगी इनडायरेक्ट मार्केटिंग। जैसे कि लोग कहते हैं कि समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी है, तो ये वही होता है। यहाँ पे लोगों को समझदारी से कुछ इशारा ऐसा बताया जाता है जिससे वो आपके मार्केटिंग को समझ सकें और उनको ये भी ना लगे कि आप उनके सामने उसकी मार्केटिंग कर रहे हो। चलिए, इसी तरह के होती है ओवर मार्केटिंग, अंडर मार्केटिंग और डी मार्केटिंग। ओवर मार्केटिंग क्या है? देखिए, जब हम किसी भी चीज़ में प्रॉफिट कमाने के लिए अपनी ब्रांड की इमेज के बारे में भी ना सोचें, अगर हम हर एक जगह पे अपने प्रोडक्ट को उतार दें, या अगर हम पहले शोरूम्स में ही अपने कार को या जो भी चीज़ें हमारी थी उनके लिए हम अलग से शोरूम बनवाते थे, जैसे रोलेक्स की घड़ियाँ हैं तो आपको वो हमेशा शोरूम में ही मिलेंगे, नॉर्मल जगह पे नहीं मिलेंगे। बट अगर कोई कंपनी जो पहले से एक ब्रांड की इमेज को हासिल कर चुकी है, अगर वो अपने क्वालिटी कंट्रोल और ब्रांड इमेज को भूल कर हर एक जगह पे अपना प्रोडक्ट उतारने लगे सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट कमाने के लिए, तब हम कहेंगे कि वो कंपनी जो है इस वक्त ओवर मार्केटिंग कर रही है। इस वक्त कंपनियां अपने प्रोडक्शन की जो एफिशिएंसी है उस पर भी ध्यान नहीं देती है, वो ऑल द टाइम जो है वो सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बनाने की कोशिश करती हैं और किस तरीके से उनको कितना कैश आने वाला था, कितना प्रॉफिट होने वाला था, उस पर भी ध्यान नहीं देती है। वो कुछ मार्केट्स में उन प्रोडक्ट को लो रेट्स पे उतार देती हैं और कुछ में जैसे शोरूम वगैरह में वो एकदम मैक्सिमम रेट पे उन सामान को बेचती हैं। तो इस तरीके की जब स्ट्रेटजी कोई कंपनी अपनाती है, जब वो कुछ ऐसी जगह पे भी अपने कैश एफिशिएंसी के बारे में भूल जाए या प्रोडक्शन एफिशिएंसी के बारे में भूल कर सिर्फ और सिर्फ सेलिंग को टारगेट करे और प्रॉफिट को टारगेट करे, तो वो कंपनी उस वक्त ओवर मार्केटिंग कर रही है। बट अगर वही कंपनी जो भी मार्केटिंग पहले कर रही थी अब उससे भी कम मार्केटिंग करने लगे, जो भी मार्केटिंग कैंपेन वो पहले से चला रही थी उससे भी कम मार्केटिंग, उससे भी कम जगह पे अपने प्रोडक्ट को बेचने लगे, तो वो हो जाएगा अंडर मार्केटिंग। इसमें कंपनी ना तो ज़्यादा प्रमोशन करेगी ना तो ज़्यादा मार्केटिंग की स्ट्रेटजी बनाएगी, सिर्फ और सिर्फ कुछ ही जगह पे अपने प्रोडक्ट को बेचेगी, जिसको खरीदना है वो खरीदेगा, जिसको नहीं खरीदना नहीं खरीदेगा। कंपनी इस वक्त ज़्यादा नंबर ऑफ कस्टमर को टारगेट नहीं करती है, वो कुछ ही लोगों को प्रोडक्ट देती है और हाई कॉस्ट पे देती है। तो अंडर मार्केटिंग का मतलब ये नहीं है कि इसमें लॉस होने लगता है। अंडर मार्केटिंग का मतलब कंपनी कम लोगों को ही मार्केटिंग करती है और जितने लोगों को करती है उनको हाई कॉस्ट पे सामान बेचती है, ताकि उस जो प्रोडक्ट है उसकी जो वैल्यू है वो मार्केट में बनी रहे। ओवर मार्केटिंग में जो प्रोडक्ट की वैल्यू होती है वो घटने लगती है। ये दोनों टेक्निक कंपनियां अलग-अलग टाइम पे अपनाती हैं। जैसे आप देखे होंगे जब भी एप्पल के आईफोन्स लॉन्च होते हैं वो तो वो सिर्फ और सिर्फ वो ऑनलाइन लॉन्च होंगे या तो एक टाइम पे वो कुछ ही ऐसे स्टोर्स होंगे, एक एक शहर में एक स्टोर होगा जहाँ पे लॉन्च होंगे, हर एक स्टोर में वो नहीं पहुँच जाएंगे। तो एप्पल इस तरीके की जो स्ट्रेटजी बनाता है वो अंडर मार्केटिंग स्ट्रेटजी बनाता है। स्टार्टिंग में वो कुछ ही स्टोर्स पे अपने प्रोडक्ट को उतारता है ताकि जो वो प्रोडक्ट नहीं मिलेगा लोगों को तो उसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली और बढ़ जाएगी और डिमांड और बढ़ने लगेगी। तब जो होता है कॉस्ट टू सेटिस्फाई, जो हम लोग ने पढ़ा था cost to satisfy four C model में, मैंने वहां पे भी आपको बताया था कि फोर सी मॉडल एप्पल ने अपनाया था। तो फोर सी मॉडल एप्पल जब भी अपनाता है तो उसमें कॉस्ट टू सेटिस्फाई इस तरीके से ही बनाता है कि अंडर मार्केटिंग करके उस चीज़ की डिमांड को इंक्रीज कर सके। तो अंडर मार्केटिंग से किसी प्रोडक्ट की डिमांड को इंक्रीज किया जाता है और ओवर मार्केटिंग से हम लोग अपने प्रॉफिट या सेलिंग को इंक्रीज करते हैं। इसी तरीके से एक होता है डी मार्केटिंग, जिसमें हम लोग बिल्कुल मार्केटिंग नहीं करना चाहते। हम ये कहते ही नहीं कि आप ये सामान खरीदो, हम कहते हैं कि आप ये सामान खरीदो ही मत। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा सिगरेट वगैरह के एड्स या कोल्ड ड्रिंक वगैरह के हर जगह लिखा रहता है कि कितना शुगर आप यूज़ करने वाले हैं, क्या आप सारा शुगर एक किसी पॉन्ड में डाल रहे हैं या अपने पेट में डाल रहे हैं। तो इस तरीके की चीज़ें जो हैं कोल्ड ड्रिंक की कंपनियां भी इस्तेमाल करती हैं। वो ये दिखाना चाहते हैं कि हम आपके हेल्थ के लिए कॉन्शियस हैं, इसमें हमारी गलती नहीं है कि हम आपको ये प्रोडक्ट बेच रहे हैं, गलती आपकी है कि आप हमसे ये प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। तो ये जो होता है ये डी मार्केटिंग होता है। कंपनी कहती है कि तुम ये प्रोडक्ट मत खरीदो, क्योंकि उनको पता है कि आप ये प्रोडक्ट खरीदोगे ही तो बाद में आप उनको ब्लेम मत करो कि आपकी वजह से मेरी लाइफ ख़राब हो गई, आपकी वजह से मैंने अल्कोहल लेना स्टार्ट किया, मैंने ये लेना स्टार्ट किया। तो इस तरीके की चीज़ें आप उन पर ब्लेम मत करो, इसलिए वो इस्तेमाल करती है डी मार्केटिंग। जो भी मार्केटिंग टेक्निक है वो किसी न किसी सोच को रखते हुए बनाई जाती है। किसी भी मार्केटिंग टेक्निक का कंप्लीटली कोई लॉस नहीं होता है, हर एक मार्केटिंग टेक्निक का कुछ न कुछ प्रॉफिट होता है और कुछ न कुछ लॉस होगा। हर एक मार्केटिंग टेक्निक के साथ ये चीज़ होती है। तो डी मार्केटिंग में कंपनी अपनी इमेज को सुधारती है, बट वो ज़्यादा प्रमोशन नहीं करती, इसलिए हो सकता है कई बार जितना उनका प्रोडक्ट बिकना चाहिए था वो ना बिके, बट क्योंकि उनके ऊपर गवर्नमेंट के भी रेस्ट्रिक्शंस होते हैं तो उनको डी मार्केटिंग की ही स्ट्रेटजी अपनानी पड़ती है, जिससे वो मार्केट में अपने प्रोडक्ट को बेचती है और उनके बारे में ये कहती हैं कि आप इन प्रोडक्ट को मत खरीदो। इसी तरीके से जो नेक्स्ट हमारा मार्केटिंग टाइप है वो है नॉन प्रॉफिट मार्केटिंग। अभी जैसे हम लोगों ने डी मार्केटिंग पढ़ा, यहाँ पे कंपनी अपनी इमेज को सुधारती है। नॉन प्रॉफिट मार्केटिंग ऐसी टेक्निक है जिसमें कोई भी कंपनी प्रॉफिट कमाने के लिए अपनी मार्केटिंग को नहीं करती, वो अपनी ब्रांड की इमेज बनाने को के लिए मार्केटिंग करती है। जैसे कि मान लीजिए कोई मेडिसिन की कंपनी है तो उसको दवाइयों का तो एडवर्टाइजमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर वो दवाई की कंपनी जो है मेडिसिन की फार्मास्यूटिकल कंपनी, अगर वो अलग-अलग जगह पे ब्लड कैंप लगाए, अलग-अलग जगह पे कुछ फ्री के शिविर लगाए जहाँ पे डॉक्टर्स जो हैं वो लोगों को फ्री जो प्रिस्क्रिप्शन है वो दवाइयों का दे सकें और जो उनकी बेसिक बीमारियां वो दूर हो जाएं। तो इससे क्या होगा, उस कंपनी की जो इमेज है वो लोगों के मन में बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाएगी कि ये कंपनी लोगों का भला चाहती है। अब ये भला चाहती है तो इससे क्या होगा, लोग जब उनकी दवाइयाँ खरीदने जाएंगे तो अगर वो सौ रुपये की भी बिकेगी तो वो सोचेंगे कि सौ रुपये की इसलिए होगी क्योंकि ये इसमें कुछ ऐसा यू इस्तेमाल होता होगा जिससे हम लोग जल्दी ठीक हो जाएंगे। तो उससे क्या होगा, कंपनी की इमेज पहले से उसने नॉन प्रॉफिट marketing से बूस्ट कर रखी है। तो इस तरीके की जो marketing स्ट्रेटजी की जाती है उन प्रोडक्ट के लिए की जाती है जिनको बेचने के लिए कोई marketing की जरूरत नहीं है, सिर्फ कंपनी अपने इमेज को बनाने के लिए नॉन प्रॉफिट marketing करती है। कई बार नॉन प्रॉफिट marketing बहुत सारे एनजीओ भी करते हैं जो अलग-अलग काम के लिए जो नॉन प्रॉफिटेबल वर्क करते हैं, सोसाइटी के भले के लिए कोई काम करते हैं तो वो भी नॉन प्रॉफिटेबल marketing करते हैं। बट कोई भी संगठन हो, चाहे एनजीओ चाहे जो भी है, वो कभी भी बिना प्रॉफिट के वो सस्टेन नहीं कर सकता। कुछ ना कुछ उनको अर्निंग आनी चाहिए तभी वो सस्टेन कर सकते हैं। एनजीओ को ऑल द टाइम कोई ना कोई फंड नहीं मिलता है, कुछ ना कुछ वो ऐसा करते हैं जिससे उनको रेगुलर इनकम बनी रहती है। तो नॉन प्रॉफिट marketing में ज़्यादातर लोग अपनी इमेज को सुधारने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आप ये भी मान सकते हैं कि जैसे बाबा रामदेव हैं, वो फ्री योगा शिविर लगाते हैं, तो वहाँ पे जब वो फ्री योगा शिविर लगाते हैं तो जहाँ जहाँ वो फ्री योगा शिविर लगाएंगे वहाँ पे वो नॉन प्रॉफिट marketing कर रहे हैं। बट बेसिकली हर एक योगा शिविर, शिविर जो है वो फ्री नहीं होता, बट कुछ ऐसे शिविर लगाए जाते हैं जहाँ पे फ्री लोगों का इलाज किया जाता है और कुछ ऐसी चीज़ों को लोगों के मन में डालने की कोशिश की जाती है जिससे वो हमारे ब्रांड पे बिलीव करने लगे। I hope non profit marketing का उद्देश्य आप लोग समझ गए होंगे। चले नेक्स्ट टाइप की marketing है इनोवेटिव marketing. जैसे कि नाम से समझ में आ रहा है, इसमें कुछ ऐसा इनोवेटिव करके दिखाया जाता है जिससे कस्टमर हमारे तरफ अट्रैक्ट हो। जैसे कि first, second and third image को अगर आप लोग ध्यान से देखें तो फर्स्ट इमेज में एक marketing की जा रही है किसी मोबाइल की, उसमें इस तरीके की लाइटनिंग को इस्तेमाल किया गया है कि जब वो प्रोडक्ट लॉन्च हो रहा है तो कस्टमर्स को ऐसा लगता है कि कंप्लीटली किसी नई टेक्नोलॉजी से बना हुआ फ़ोन है। जब भी आप किसी भी फ़ोन का ऐड देखते होंगे, कभी भी आप अगर यूट्यूब वगैरह पे भी किसी फ़ोन का ऐड देखते हैं तो आपको लगता होगा कि इस फ़ोन में एकदम बिल्कुल अलग टाइप की कुछ टेक्नोलॉजी है जो अभी तक कहीं पर भी नहीं आई होगी। बट जब हम लोग उस फ़ोन को इस्तेमाल करते हैं तो हम लोग को ऐसा लगता है कि ये टेक्नोलॉजी बहुत भी ऐसी नहीं थी जिस तरीके से हम लोग को लगता था पहले कि ये टेक्नोलॉजी बहुत ही अलग है। तो टेक्नोलॉजी के बेस पे जब हम लोग कुछ ऐसा इनोवेटिव दिखाते हैं किसी भी प्रोडक्ट के एडवर्टाइजमेंट में, उसको कहते हैं इनोवेटिव marketing. जैसे कि एक आर्टिफिशियल हार्ट का सेकंड इमेज में आप देख रहे हैं कि एक आर्टिफिशियल हार्ट के लिए एक एडवर्टाइजमेंट बनाया गया है जिसमें ये लिखा गया है we deliver before your deadline. तो इस तरीके की क्या है, आप जब भी आपके डेडलाइन के पहले वो आपको डिलीवर करता है तो ये क्या है, एक अट्रैक्टिव चीज़ है कि आप उसका जब भी चाहेंगे अगर आपको आर्टिफिशियल हार्ट की ज़रूरत पड़ती है तो आप उनसे वो चीज़ खरीद सकते हैं, ये आपको आपके मरने के पहले दे देंगे, ये कंफर्म है। तो इस तरीके की जो टैगलाइन बनाई गई है ये भी एक बिल्कुल अट्रैक्टिव टैगलाइन है। फिर जो थर्ड इमेज आप देखें, किसी वॉल पे एक ऐसी पेंटिंग की गई है जिसमें किसी हाउसिंग बोर्ड या किसी सोसाइटी के बारे में बताया जा रहा है कि किस तरीके से आप उसके बेडरूम में रहेंगे, किस तरीके से आप सोफे पे बैठेंगे, किस तरीके से आप अपने बेड पे सोएंगे। हर एक इंडिविजुअल को भी पेंट किया गया है। किसी हाउसिंग सोसाइटी या किसी हाउसिंग बोर्ड ने इस तरीके के कारनामे को करके लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए कि वो हमारे सोसाइटी में फ्लैट खरीदें, इस तरीके की चीज़ें बनाई हैं। इसको कहेंगे इनोवेटिव marketing. ये बिल्कुल ही अलग इनोवेटिव टाइप से बनाया गया है, ये आपको हर जगह नहीं मिलेगा और ये आपको देखने में भी लगेगा कि इसके ऊपर काफ़ी मेहनत करके इस तरीके के ऐड को बनाया गया है। इसका सबसे बड़ा जो फ़ायदा है, इससे कस्टमर आपके पास जल्दी एक्वायर हो जाते हैं। कस्टमर एक्वायर, एक्वायर करने के लिए अगर हम लोग इनोवेटिव marketing का इस्तेमाल करते हैं तो हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। अब इसी तरीके से सेम इनोवेटिव marketing के तरह एक हम अलग टाइप की marketing देखते हैं, ग्यूरिला marketing. ग्यूरिला marketing का मतलब होता है एक ऐसी सरप्राइज टाइप का एडवर्टाइजमेंट बनाना, एक सरप्राइज आपको देना कि आप उस कंपनी के बारे में जानना चाहें। जैसे कि आप किसी रोड पे जा रहे हैं और आपको कहीं पे पेंट और ब्रश नीचे गिरा हुआ दिखे और ये कोई पेंट की कंपनी है जो अपना एडवर्टाइजमेंट कर रही है, तो आप सबसे पहले सोचेंगे कि ये ऐसे कैसे होगा, यहाँ पे इतना बड़ा पेंट और इतना बड़ा जो ब्रश है यहाँ पे गिरा हुआ है। फिर आप किसी रोड को क्रॉस कर रहे हैं, वहाँ पे आपको मैकडोनल्ड्स दिख जाए तो आपको लगेगा कि हाँ मुझे मैकडोनल्ड्स में जाना चाहिए। तो आपको ये अचानक से दिखेगा तो आप अचानक से सोचोगे कि हाँ मैंने बहुत दिन से मैकडोनल्ड्स, मैं बहुत दिन से नहीं गया हूँ, मैंने अभी तक वहाँ का दो हफ्ते से बर्गर नहीं खाया या मैंने वहाँ पे पिज़्ज़ा नहीं खाया। तो इस तरीके की चीज़ें जो है आपको तुरंत ही ऐसी महसूस की जाती, कराई जाती हैं कि आपको लगे कि अचानक से मुझे किसी चीज़ की याद आ जाए। जैसे थर्ड इमेज में एक स्नेक को दिखाया गया है, तो ये एक जू का प्रचार है। इसमें दिखाया जा रहा है कि अगर स्नेक वगैरह, या ये इसको स्नेक नहीं कहेंगे, इसको कहेंगे जो अजगर है हमारा, वो यहाँ पे पूरे बस के ऊपर लिपटा हुआ है। तो इससे क्या है, आपको वाइल्ड लाइफ के बारे में एक तरीके की सतर्कता दी जा रही है कि अगर ये लोग हमारे बीच में रहेंगे तो कैसा लगेगा। तो इससे आपको कभी मन करेगा कि मैं भी इस जू में जाके इस चीज़ को देखूं, तो उस जू की बस को पकड़ के आप उस जू में जाना चाहेंगे। तो ये एक तरीके का ग्यूरिला marketing है जो आपको सडनली किसी चीज़ की याद दिलाता है और आपको वो तरीका इतना अच्छा लगेगा या इतना अच्छे तरीके से उसको प्रेजेंट किया जाता है कि आपको लगता है कि हाँ मुझे ये चीज़ करनी चाहिए। कुछ और चीज़ें अगर हम लोग देखें गुरिल्ला मार्केटिंग की, जैसे आप फोर्थ इमेज यहाँ पे जो है हमारी फर्स्ट इमेज, उसमें आप देख रहे हैं कि एक पिज़्ज़ा नीचे गिर रहा है। तो आप जब भी इस तरीके के इमेज देखेंगे तो आपको तुरंत मन करेगा कि मुझे पिज़्ज़ा खाना चाहिए, मुझे भी पिज़्ज़ा खाना है। और इसी तरीके से जो पिज़्ज़ा की आपको याद आएगी आप तुरंत पिज़्ज़ा हट चले जाएंगे, या जिसका भी वो प्रचार वहाँ पे दिया होगा उस शोरूम में या उस जगह पे आप उस कैफ़े में, रेस्टोरेंट में जाके आप उस चीज़ को खाने की कोशिश करेंगे। तो इस तरीके की चीज़ें इसीलिए बनाई जाती हैं ताकि आपका ध्यान तुरंत ही उस प्रोडक्ट पे लाया जा सके। अब सबसे बड़ी बात, क्या बाकी चीज़ों से नहीं आता है क्या? तो बाकी चीज़ों से भी ध्यान आता है, बट जो अटेंशन हमने एडा मॉडल में पढ़ा था, अटेंशन, ये अटेंशन को सबसे जल्दी किसी भी जो हमारा कस्टमर है उसके अंदर डाल सकता है। अटेंशन और इंटरेस्ट सबसे जल्दी डाल सकता है। तो एडा मॉडल का जो अटेंशन और इंटरेस्ट है, हम लोग गुरिल्ला मार्केटिंग मदद से तुरंत ही किसी कस्टमर को अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो इसीलिए इस तरीके की चीज़ें बना के इन दो जो एडा मॉडल का ए और आई है उसको अचीव करने की कोशिश की जाती है गुरिल्ला मार्केटिंग से। अब देखिए गुरिल्ला मार्केटिंग की एक बात समझिए, ये सबसे इनएक्सपेक्ट इनएक्सपेंसिव है, इसमें बहुत ही कम खर्चा आता है, बट इसमें जो मेहनत लगती है और टाइम लगता है वो ज़्यादा लगता है। इसमें ज़्यादा लोगों तक ये चीज़ें नहीं बनाई जाती कि हर जगह हम ऐसा बना दें, कुछ ही जगह पे बनाया जाता है। बट ये एड्स जो हैं ये ऑटोमेटिकली वायरल हो जाते हैं, जब लोग इनको देखते हैं, इनकी इमेज वगैरह शेयर करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये वायरल हो जाते हैं। तो इस तरीके की चीज़ों से क्या होता है कि हमने बहुत ही कम खर्चे में सिर्फ अपने टाइम को इस्तेमाल करके एक ऐसी चीज़ बनाई है जिससे हमारी फ्रीक्वेंसी धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा जो रीच है वो बढ़ता जाएगा। बट वो इतना तेज़ी से एक बार में नहीं बढ़ेगा, स्टार्टिंग में हम लोग रीच पे फोकस नहीं करते हैं, बट जि-, जितने लोग तक हम लोग पहुंचे हैं वो धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे। इसलिए ये सबसे सस्ता और सबसे इफेक्टिव एडवर्टाइजमेंट मॉडल अगर आप कह सकते हैं तो गुरिल्ला मार्केटिंग को आप लोग कह सकते हैं। चलिए अब हम लोग समझते हैं ग्रीन मार्केटिंग। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, अपने प्रोडक्ट को इन्वायरमेंटली सेफ दिखाना। इससे क्या होता है, जब भी कोई हम ऐसा एडवर्टाइजमेंट बनाएं जिसमें अगर हम ये बताते हो कि हमारा प्रोडक्ट टोटली इन्वायरमेंटली सेफ है, इन्वायरमेंट को जरा सा भी नुकसान नहीं पहुंचाता है, इससे क्या होता है, जो भी हमारे कस्टमर हैं वो इस चीज़ को देखते हैं और ये सोचते हैं कि अगर ये कंपनी इन्वायरमेंट का इतना ध्यान रखती है तो ये हमारा कितना ध्यान रखेगी।
इस तरह के कॉन्सेप्ट से जो हमारा कस्टमर है वो हम पे बिलीव करने लगता है और बिलीव करने से जब भी हम उसको कोई प्रोडक्ट बेचते हैं तो वो बिल्कुल सेटिस्फैक्शन के साथ उस प्रोडक्ट को खरीद के जाता है। ग्रीन मार्केटिंग में अधिकतर चीज़ों को ग्रीनिश कलर करके दिखाया जाता है, जिससे वो लग, पता चलता है कि ये जो प्रोडक्ट है वो इन्वायरमेंटली सेफ है। सभी जो प्रोडक्ट या कोई भी ऐसी कंपनियां, जैसे कि आप देखेंगे मैकडोनल्ड्स ने भी अपना कलर वगैरह चेंज कर दिया है, तो इन चीज़ों को क्यों चेंज किया है, वो ग्रीन वॉशिंग क्या है और ग्रीन मार्केटिंग का क्या मतलब है। तो ग्रीन मार्केटिंग सबसे पहली चीज़, इसमें प्रोडक्ट को इन्वायरमेंटली सेफ दिखाने की कोशिश की जाती है। ज़रूरी नहीं है कि वो प्रोडक्ट टोटली इन्वायरमेंटली सेफ हो, बट कुछ ऐसे मॉडिफिकेशंस किए जाते हैं, या तो प्रोडक्ट में कुछ ऐसे मॉडिफिकेशंस करेंगे या पैकेजिंग में करेंगे, या हम ऐसा जो हमारा प्रोडक्शन साइकिल है जिसमें हमको ऐसा लगता है कि कोई एक ऐसा केमिकल यूज़ हो रहा है जो हमारे प्रोडक्ट में नहीं होना चाहिए, उन सारी चीज़ों को भी हम लोग चेंज कर देंगे। इससे क्या होगा, हम एक ऐसा प्रोडक्ट बनाएंगे जो अगर हम लैब में टेस्ट भी करवाएं तो वो ग्रीन मार्केटिंग का जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो दिखा सके कि ये इन्वायरमेंटली सेफ है। ग्रीन मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट बस यही चीज़ ध्यान रखी जाती है कि लैब टेस्टिंग में हमारा प्रोडक्ट इन्वायरमेंटली सेफ निकलना चाहिए। किसी भी कंपनी का उद्देश्य ये नहीं होता है कि वो बिल्कुल इन्वायरमेंटली सेफ प्रोडक्ट बनाए। इतनी अच्छी कंपनियां दुनिया में बहुत ही कम है जो इस तरीके की सोच को रखती हैं। मैक्सिमम कंपनियां ग्रीन मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट सिर्फ इसलिए लाती हैं क्योंकि वो लोगों का जो बिलीफ है उसको जीत सके। इसी तरीके से एक कॉन्सेप्ट होता है ग्रीन वॉशिंग का। देखिए ग्रीन वॉशिंग क्या होता है, अगर हम किसी भी चीज़ में सिर्फ ग्रीन कलर डाल दें तो लोगों के अंदर जो पहली इमेज बनती है वो यही बनती है कि ये प्रोडक्ट एनवायरमेंटली सेफ है। तो ग्रीन वॉशिंग में एक फॉल्स इंप्रेशन डाला जाता है लोगों के ऊपर, जिससे कि लगे कि यहाँ पे सब कुछ अच्छा है, सब कुछ जो है वो सिर्फ अच्छा ही अच्छा हो रहा है, बुरा कुछ भी नहीं हो रहा है। जैसे कि एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दिया गया है, अगर चिमनी पे कोई ग्रीन कलर लगा देगा तो लोगों को ऐसा लगेगा कि इससे बहुत ही कम पॉल्यूशन जो है वो हो रहा होगा, इसीलिए इसके ऊपर ग्रीन कलर लगाया गया है, वरना कोई और कलर शो किया गया था। ग्रीन कलर अधिकतर लोग वहाँ शो करते हैं जहाँ पे इन्वायरमेंट इन्वायरमेंटली कोई चीज़ सेफ हो या इन्वायरमेंट को कम नुकसान पहुँचा रहे हो। या मैकडोनल्ड्स ने अपना जो कलर चेंज कर दिया है, रेड को बिल्कुल ग्रीन कर दिया है, तो ये भी ग्रीन वॉशिंग का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल किया है। इसी तरीके से बहुत और भी कंपनियां आप देखेंगी, जैसे बोनक्स ने अपना जो कलर है उसको चेंज कर दिया। फिर जो फर्स्ट नंबर पे एजेक्स, एजेक्स ने अपना जो कलर है वो ग्रीन कलर का प्रोडक्ट बनाने लगी। तो ये सारी चीज़ों में केमिकल तो इस्तेमाल हो रहा है, साबुन में केमिकल तो इस्तेमाल होना ही होना है, बट ये चीज़ें आपको दिखाई जाती हैं, आपको ऐसा लगे, एक फॉल्स इंप्रेशन पड़े कि ये प्रोडक्ट टोटली जो है वो इन्वायरमेंटली सेफ होगा। बट ग्रीन मार्केटिंग में प्रोडक्ट को इन्वायरमेंटली सेफ बनाने की कोशिश की जाती है और लैब टेस्टिंग से उसका सर्टिफिकेट लिया जाता है। जैसे कि फिएट वगैरह जो है वो ग्रीन मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करती हैं। वो अपनी कार में ऐसा फिल्टर्स लगाएंगे जिससे पॉल्यूशन कम होता हो, तो वो सर्टिफिकेट लेंगे और बताएंगे कि हमारे कार से पॉल्यूशन भी नहीं होता, सब कुछ इसमें बिल्कुल अच्छा ही अच्छा है। इसी तरह फिलिप भी बल्ब वगैरह बनाएगी तो उसमें बताएगी कि ये टोटली एनर्जी को कंजर्व करेगा, बहुत सारी एनर्जी आपके लिए बचाएगा और जो इन्वायरमेंट पे इसका दुष्परिणाम होता है, बिजली बनाने में जो भी दुष्परिणाम हमको झेलना पड़ता है, कोयला जलाना पड़ता है, वो सब भी कम हो जाएगा। तो Philip is working towards green marketing. तो फिलिप जो है ग्रीन मार्केटिंग की तरफ काम कर रहा है। बट ये जो कंपनी आप देख रहे हैं मैकडोनल्ड्स वगैरह, ये सब ग्रीन वॉशिंग का इस्तेमाल कर रही है। यहाँ पे बर्गर खाने से आपके हेल्थ पे प्रभाव पड़ेगा, बट वैसे तो बर्गर को आप डिकम्पोज करेंगे तो डिकम्पोज हो जाएगा, बट आपकी हेल्थ पे प्रभाव पड़ रहा है, इसलिए बर्गर टोटली आपको इन्वायरमेंट के थ्रू जो अफेक्ट हो सकता था, जो पॉल्यूशन से जो भी अफेक्ट होता है, वो आपको बर्गर सिर्फ खाने से ही हो जा रहा है। तो ग्रीन वॉशिंग में ऐसा कुछ नहीं किया जा रहा है कि बहुत ही इन्वायरमेंट फ्रेंडली टाइप का प्रोडक्ट बना रहे हैं। वो ऐसा ही बनाते हैं जिससे बस आपको लगे कि हाँ ऐसा कुछ होगा तभी यहाँ पे ग्रीन कलर वगैरह चूज किया गया है। आई होप ये ग्रीन वॉशिंग और ग्रीन मार्केटिंग का जो डिफरेंस है इसको आप लोग समझ गए होंगे। ग्रीन मार्केटिंग में प्रोडक्ट को सच में बनाया जाता है वैसा, बट ग्रीन वॉशिंग में सिर्फ उसको ऐसा दिखाया जाता है। चलिए अब हम लोग समझते हैं सोसाइटल रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मार्केटिंग, या इसको सोसाइटल मार्केटिंग भी कहते हैं। ये क्या होता है, देखिए इसके पहले मैंने आपको मार्केटिंग ओरिएंटेशन में एक जगह सोसाइटल ओरिएंटेशन पढ़ाया था, जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि जब कंपनी किसी प्रोडक्ट को बना रही है मार्केटिंग मिक्स प्लान बनाने के लिए, तो वहां पे उसको ये देखना पड़ेगा कि ये प्रोडक्ट लंबे समय तक मार्केट में टिकेगा कि नहीं। बट ये जो सोसाइटल मार्केटिंग है ये सोसाइटल ओरिएंटेशन से डिफरेंट है। सोसाइटल मार्केटिंग में ये देखा जाता है कि हम सोसाइटी के लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट को फुलफिल कर रहे हैं कि नहीं। जैसे सोसाइटी का लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट क्या हो सकता है, हेल्दी रहना। सबसे पहले हम कोई एक ऐसा प्रोडक्ट बनाए जो लोगों की हेल्थ पे कभी भी दुष्परिणाम ना डाले। या सोसाइटी का लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट हो सकता है एजुकेट होना, तो क्या हम ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जो लोगों का एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है। या सोसाइटी का लॉन्ग टर्म ये इंटरेस्ट हो सकता है कि हमको जो हमारी वेल्थ है वो धीरे धीरे इंक्रीज हो, और जो इंडिया का अगर हम लोग बात करें तो इंडियन सिटीजन चाहेंगे कि इंडिया की प्रॉस्पेरिटी बढ़े, तो क्या हम ऐसी कोई बिजनेस करते हैं जिसमें लोगों की प्रॉस्पेरिटी भी बढ़ती है। तो इस तरीके के कॉन्सेप्ट को सोसाइटल मार्केटिंग में लिया जाता है। अगर हम कोई ऐसा तेल बना रहे हैं जिसमें कोई ये बताए कि इसमें ओमेगा आयन और इसमें है अल्फा आयन जो आपकी हेल्थ को बिल्कुल ही अच्छा रखे, या कोई ऐसे आटे का प्रचार करेगा जिसमें बोलेगा कि इसमें ऐसे फाइबर है जिससे आपकी जो दिमाग है वो बहुत ही तेज़ हो जाएगा। तो ये क्या है, आपको सिर्फ आटा ही नहीं बेच रहे हैं, आपको ये भी बता रहे हैं कि साथ में हम आपके हेल्थ का भी ध्यान रख रहे हैं। यहाँ तक आपको चाय की जो पत्ती है जो उसका भी उसमें आपको दिखा देंगे लोग कि इसको पीने से आपकी जो फ्रेशनेस है या आपके अंदर जो एनर्जी है बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी और बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग काम करेंगे। तो इस तरीके का कॉन्सेप्ट लिया जाता है जिसमें सोसाइटी में मैक्सिमम लोग जो किसी चीज़ को अचीव करना चाहते हैं, जो सोसाइटी का जो रियल में लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट होता है किसी भी सोसाइटी का, उसको लिया जाता है, उस तरीके से मार्केटिंग की जाती है। जैसे सोसाइटी में सभी लोग चाहते हैं कि हमारा जो इन्वायरमेंट है वो अच्छा रहे, तो अगर हम कोई ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, तो हम लोग वहाँ पे, जैसे अभी पीछे हमने बात की ग्रीन मार्केटिंग की, तो ग्रीन मार्केटिंग भी सोसाइटल मार्केटिंग के अंदर आ जाएगा। ये सारी मार्केटिंग एक दूसरे से थोड़ी थोड़ी रिलेटेड होती है, बट जब हम लोग सोसाइटल मार्केटिंग करेंगे तो वहाँ पे हो सकता है हम लोगों को हेल्थ के बारे में जागरूक करें, उनको ग्रीन कलर दिखा के, इको फ्रेंडली दिखा के हम उनको प्रोडक्ट ना बेचें। तो अगर हम इको फ्रेंडली दिखा के प्रोडक्ट नहीं बेच रहे हैं, उनको हेल्थ के बारे में बता रहे हैं, तो वो हो जाएगा सोसाइटल मार्केटिंग। अब सोसाइटल मार्केटिंग के तरह एक अलग टाइप की मार्केटिंग होती है, सोशल मार्केटिंग। सोसाइटल मार्केटिंग और सोशल मार्केटिंग में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि दोनों चीज़ें समाज से रिलेटेड हैं, सोसाइटी से रिलेटेड है, तो लोग को, को बार बार यही लगता है कि क्या था, क्या पढ़ा था, याद नहीं आ रहा। तो सोसाइटल मार्केटिंग अगर आप लोग समझ गए हैं कि long term interest of the society को लिया जाता है, तो सोशल मार्केटिंग में सोशल इश्यूज को लिया जाता है। सोशल इश्यूज क्या हो सकते हैं? भूखमरी हो सकती है, गरीबी हो सकती है, बेरोजगारी हो सकती है, इन्फ्लेशन हो सकता है। इस तरीके के मुद्दों को लिया जाता है। जैसे कोई कंपनी ये बोले कि हम इस महंगाई के ज़माने में भी आपको सबसे सस्ता प्रोडक्ट दे रहे हैं, तो ये क्या है, सोशल मार्केटिंग है। या कोई कंपनी ऐसा बोल रहे कि इसमें है इतनी कैलोरी एनर्जी और इतने सस्ते दाम पे हम आपको इतनी कैलोरी एनर्जी बेचते हैं जिसको खाने के बाद आपको बाकी चीज़ें खाने की ज़रूरत नहीं है, तो ये भी एक भूखमरी की एक सोशल मार्केटिंग है। जो लोग भूखे हैं उनके लिए अगर ऐसा कोई प्रोडक्ट बनाया जाता है जिसको कम खाने से भी लोग बिल्कुल अच्छे तरीके से स्वस्थ रह सकें, तो वो एक सोशल मार्केटिंग है। इस एग्जाम्पल में भी आप लोग देख लीजिए, सेकंड इमेज में या फर्स्ट इमेज में एक छोटे से बच्चे को बड़े का कपड़ा पहनाया गया और पूछा गया कि जब आप इनको बड़ों का कपड़ा नहीं पहनाना चाहते तो इनको बड़ों का खाना क्यों देते हैं, इनको तो ये क्या शो कर रहा है कि जो बच्चों को जो बेसिक न्यूट्रिशन है, जो उनका माल न्यूट्रिशन हो जाता है, उनको अच्छे से खाने को नहीं मिलता, जिनके वजह से वो अंडर नरिश्ड रहते हैं, उस चीज़ को शो कर रहा है। तो ये किसी एक ऐसी कंपनी के प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट है, जैसे बॉर्नवीटा हो गया, तो उसमें वो लोग शो करेंगे कि ये चीज़ें आप बच्चों को खिलाओ तभी उनका दिमाग बढ़ेगा। सेकेंड इमेज में आप देख सकते हैं कि उसमें ये शो किया जा रहा है कि अगर आप सिगरेट वगैरह पीते हैं तो आपके लंग्स में इतनी सारी चीज़ें भर गई हैं। तो ये किसी कंपनी का प्रचार है जो सिगरेट छुड़ा सकती है। इसी तरीके से जो थर्ड वाली इमेज है, इसमें ये बताया जा रहा है कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ जो सारा का सारा शुगर है वो किसी पॉन्ड में तो भर नहीं रहे, अपने पेट में भर रहे हैं, तो बाद में इतना अगर आप शुगर पियेंगे तो आपको शुगर हो सकता है। तो इस तरीके की चीज़ों को वो लोग मना कर रहे हैं। तो ये एक ऐसी एडवर्टाइजमेंट टेक्निक है, जैसे अभी हम लोग ने पीछे बात की थी डी मार्केटिंग की, तो ये जो हमारी टेक्निक हो जाएगी जिसमें आपको शुगर पीने के लिए मना किया जा रहा है, वो डी मार्केटिंग भी हो जाएगी। प्लस वो सोशल इशू को उठा के किया जा रहा है, इसलिए वो सोशल मार्केटिंग में भी आ जाएगा। तो सभी मार्केटिंग एक दूसरे से रिलेट भी हो सकती हैं, जरूरी नहीं कि हर एक मार्केटिंग में सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट लगता हो, दो कॉन्सेप्ट भी लग सकता है। तो कई जगह दो दो कॉन्सेप्ट लगेगा, कुछ मार्केटिंग में सिर्फ एक कॉन्सेप्ट को लगाया जाता है। तो 10 Basic types of marketing को आप लोग समझ गए होंगे। इसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं Digital Marketing के जो 5 टाइप्स हैं और Digital Marketing क्या है, इसको हम लोग डिटेल में समझते हैं। चलिए अब हम लोग समझते हैं Digital Marketing क्या होता है। देखिए Digital Marketing बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे एग्जाम में क्वेश्चन देखने को 100% मिलेंगे। Digital Marketing को मैं बिल्कुल डिटेल में पढ़ाऊंगा, एक एक पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। एग्जाम में इससे बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए एक एक बात को सुनते हुए चलिए, किससे क्वेश्चन आएगा किसी को भी नहीं पता। अगर आप लोग ढंग से किसी भी चीज़ को पढ़ेंगे तो 100% जो भी क्वेश्चन आएगा आप उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग Digital Marketing की पहली बात को, को समझते हैं। Digital Marketing मतलब सारे डिजिटल जो हमारे प्लेटफॉर्म हैं उनसे हम लोग मार्केटिंग करेंगे। डिजिटल प्लेटफॉर्म जैसे आप लोग ने कई बार देखा होगा, जो भी हमारा सर्च इंजन वगैरह है, जो हमारा लैपटॉप, मोबाइल, ये सारी चीज़ें है हमारे डिजिटल डिवाइसेस हैं। इसमें जब हम लोग इंटरनेट को जोड़ देते हैं तो ये हमारा हो जाता है डिजिटल प्लेटफॉर्म। सर्च इंजन, जब भी हम लोग कोई चीज़ गूगल में सर्च करेंगे तो आप लोग ने देखा होगा, अगर आप रेड टी शर्ट सर्च करें तो आपको सबसे पहले ये नहीं दिखाएगा कि आप रेड टी शर्ट किस साइट से परचेज कर सकते हैं, सबसे पहले आपको दिखाएगा रेड टी शर्ट से रिलेटेड कुछ ऐड। तो यही जो है ऑप्टिमाइजेशन, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। सबसे पहले गूगल जो है वो एड्स को दिखाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा लोग भी एड्स से ही रेड टी शर्ट पे पहुंचते हैं। कुछ ही लोग होते हैं जो एड्स पे क्लिक नहीं करते हैं और नीचे जाके साइड से प्रोडक्ट को खरीदते हैं। तो यही जो चीज़ें हैं सर्च इंजन पे ऑप्टिमाइजेशन करना, ताकि आप किसी भी जगह जहां पहुंचना चाहते हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म से आपको पहुंचाया जा सके। आपको अब प्लेस जो हम लोग ने पढ़ा था फोर पी मॉडल में, उसके बाद हम लोग ने फोर सी मॉडल में पढ़ा था कि जो कन्वेंस टू बाय है, कन्वेंस टू बाय वो यही चीज़ है Digital Marketing. Digital Marketing मतलब कन्वेंस टू बाय। अगर आप रेड टी शर्ट खरीदना चाहते हैं तो आपको सारे कंपनियों के ऐड भी दिखेंगे, आपको वो दुकानें भी दिखेंगी, वेबसाइट भी दिखेंगी, जो भी चीज़ें आप चाहते हैं वो चीज़ें आप तुरंत वहाँ से चूज़ कर सकते हैं। कुछ ही मिनटों में आपको जो चीज़ें चाहिए आप चूज़ कर सकते हैं। बहुत लार्ज नंबर ऑफ सेक्शन से आप किसी चीज़ को निकाल सकते हैं। तो Digital Marketing एक नया कॉन्सेप्ट है। आज के समय में दुनिया में हर एक कंपनी Digital Marketing का उपयोग कर ही रही है। कोई भी ऐसी कंपनी नहीं है जो आउटबाउंड मार्केटिंग का इस्तेमाल करती है। आज के समय में सभी कंपनियां जो इनबाउंड मार्केटिंग, कंटेंट मार्केटिंग पे आ चुकी हैं। तो Digital Marketing बहुत सारी चीज़ें होती हैं। या तो हम सोशल मीडिया से मार्केटिंग करें, जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि फेसबुक वगैरह पे बहुत सारी कंपनी अपना ऐड चलाती हैं और फेसबुक को पैसे पे करती हैं और उसके बदले में फेसबुक उनका जो ऐड है वो ज़्यादा लोगों तक रीच करवाता है, क्योंकि फेसबुक के बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं। तो फेसबुक एक प्लेटफॉर्म हो गया। इसी तरीके से यूट्यूब एक प्लेटफॉर्म हो गया, क्योंकि यहाँ पे एक लार्ज नंबर ऑफ ऑडियंस जुड़ी हुई है। तो इस पे हर एक कंपनी अपना ऐड चलाती है। हर एक कंपनी इस तरीके का काम करती है कि यूट्यूब का जो सेक्शन आप देख रहे हो, जो वीडियो देख रहे हो, उससे रिलेटेड अगर आपका इंटरेस्ट उसको पता चल जाए तो उसी चीज़ का जो गूगल एडसेंस है आपके ऊपर ऐड चला देता है। तो गूगल एडसेंस का आप लोगों ने एडवर्टाइजमेंट भी देखा होगा कि ये ऐड दिखाए सिर्फ उन्हीं खरीदारों को जो उसमें इंटरेस्टेड हैं। तो गूगल एडसेंस एक तरीके का ऐसा है कि ये आउटबाउंड मार्केटिंग का जस्ट अपोजिट इनबाउंड मार्केटिंग है। जो लोग इंटरेस्टेड हैं सिर्फ उन्हीं को गूगल एडसेंस ऐड दिखाता है थ्रू डिजिटल प्लेटफॉर्म। अब डिजिटल प्लेटफॉर्म में आप लोगों ने कई बार देखा होगा यूट्यूब वगैरह पे छोटे छोटे इमेजेस आते हैं जिस पर अगर आप लोग क्लिक करें तो आप लोग साइट पे पहुंच जाते हैं। तो जो इमेज आता है, जिस इमेज पे ऐड चलता है और उसी पे क्लिक करने से आप साइट पे पहुंच जाएंगे, उसको हम लोग कहेंगे बैनर्स। और उन बैनर्स के नीचे अगर कोई ऐसी बटन दी हुई है जिससे आप उस ऐप को इंस्टॉल कर सकें, जैसे मान लीजिए किसी ऐप का प्रचार आपको देखने को मिला, यूट्यूब पे वीडियो आ रहा है, तो अगर आप उस वीडियो पे क्लिक करेंगे तो आप उसके साइट पे डायरेक्टली पहुंच जाएंगे जहां से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। बट उस वीडियो के नीचे आपको एक इंस्टॉल का बटन दिख, दिखता है या फिर गेट मोर डिटेल्स, ये दो बटन आपको दिखता है। तो ये दो जो दो चीज़ें होती हैं, जो दो बटन दिए रहेंगे आपको इंस्टॉल के, और गेट मोर डिटेल्स के। इसमें कोई ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा, यहाँ से आप डायरेक्टली ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। बट जो ऊपर आपको वीडियो चल रहा है उसमें ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मतलब इमेज वगैरह का इस्तेमाल करके आपको चीज़ें बताई जा रही हैं, और वहां पे जब आप लोग क्लिक करते हैं तो आप लोग डायरेक्टली उसके ऐप जो गूगल प्ले में उस सेक्शन में पहुंच जाते हैं। तो ये जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है इसको हम लोग कहते हैं बैनर, और जो नीचे हम लोग को सेक्शन दिया रहता है डायरेक्टली इंस्टॉल करने का उसको हम लोग कहेंगे बटन्स। ये दो चीज़ें आप लोग बिल्कुल ध्यान से सुन लीजिए और समझ लीजिए। फिर दूसरी चीज़ इसमें और चीज़ें आती हैं, इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग आता है, एफिलिएट मार्केटिंग आता है, वायरल मार्केटिंग आता है। ये सारी चीज़ें अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे। इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग क्या होता है, एफिलिएट मार्केटिंग क्या होता है, वायरल मार्केटिंग क्या होता है, इन चीज़ों को मैं एक एक करके आपको सभी कुछ बताऊंगा। तो चलिए, ये Digital Marketing में जो बेसिक चीज़ है आपको सबसे पहले ये समझ लेना है कि डिजिटल प्लेटफॉर्म से हम लोग हर एक इंडिविजुअल को रीच करने की कोशिश करते हैं, इसी को हम लोग कहेंगे Digital Marketing. चलिए अब हम लोग समझते हैं एफिलिएट मार्केटिंग क्या होता है। देखिए, आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि आप जब भी कोई प्रोडक्ट सर्च करते हैं गूगल में या कहीं पर भी किसी भी सर्च इंजन में, तो आपको सबसे पहले बहुत सारे ऐसे लिंक दिखाते होंगे जो अमेज़ॉन पे ही लेके जाते हैं, बट उसके पहले आपको अलग-अलग वेबसाइट कंबाइन होके एक जगह पे दिखाई जाती है। जैसे कुछ ऐसे आप देख सकते हैं, जैसे ट्रिवैगो एक वेबसाइट है जिसपे आप अलग-अलग होटल के जो प्राइजेस है उसको कंपेयर करके वहां से बुक भी कर सकते हैं। तो ट्रिवैगो क्या है, अलग-अलग वेबसाइट पे आपको लेके जाता है और उनका कंपैरिजन भी दिखाता है। इसी तरीके से जो एफिलिएट मार्केटिंग है, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है, ये एक ऐसी साइट बनाई जाती है जो अलग-अलग मेजर साइट्स है वहाँ के लिंक को डायरेक्टली आपको प्रोवाइड कराती है, जिसके थ्रू आप शॉपिंग कर सकते हैं। जैसे आज के समय में आप लोगों ने देखा होगा कैश करो एक बहुत ही फेमस मोबाइल एप्लीकेशन हो गया है जिसमें कैशबैक वगैरह मिलते हैं। जब आप वहाँ से शॉपिंग करते हैं तो आप अगर वहाँ से अमेज़ॉन पे जाके शॉपिंग करते हैं या वहाँ से जाके आप फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग करेंगे, कहीं पे भी आप जाके शॉपिंग करेंगे, तो आपको जब आप वहाँ से शॉपिंग करेंगे तो कैश करो कुछ कैशबैक देता है। तो कैश करो एक कैशबैक आपको अपने अकाउंट में भी आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र करके देता है। तो ये ऐसा कैसे कर पाता है? क्योंकि कैश करो जब अमेज़ॉन से एफिलिएट मार्केटिंग अपनी कनेक्ट कर चुका है, तो जब भी कैश करो के थ्रू कोई भी शॉपिंग करता है तो अमेज़ॉन कैश करो को कुछ कैश देता है। सपोज उसने कैश करो को तीन सौ रुपये दिया तो कैश करो आपको कितना कैशबैक दे देगा, तीस रुपये। तो तीन सौ उसको मिला और आपको मिला तीस रुपये कैश करो, तो आपको लगता है कि मेरे तीस रुपये मेरे अकाउंट में आ गए, तो वो आपके लिए भी फायदेमंद हो जाता है और कैश करो के लिए फायदेमंद हो जाता है। कैश करो दो सौ सत्तर रुपये कमा लेता है, बट तीस रुपये कमाने के लिए आप उसके साइट पे जाके अमेज़ॉन से शॉपिंग करते हो, इसलिए कैश करो को दो सौ सत्तर रुपये का प्रॉफिट हो जाता है। तो एफिलिएट मार्केटिंग एक इसी तरीके की चीज़ है, इसमें ट्रैफिक को जनरेट कराया जाता है जिस माध्यम में या जिस जगह पे ऑडियंस ज़्यादा होती है, जिस साइट पे ऑडियंस रेगुलरली विजिट करती है, वहाँ पे अलग-अलग वेबसाइट्स के लिंक को डाला जाता है। आप कई बार देखे होंगे कि आप कोई वेबसाइट खोल रहे हैं, वहाँ पे आपको अमेज़ॉन में आपने जो सर्च किया था उसका लिंक आ गया, तो उनको पता रहता है कि सर्च इंजन में आपने ये चीज़ें, सारी जो चीज़ें हैं आपने सर्च करके रखी हुई हैं, तो वो उसी के हिसाब से आपको ऐड दिखाते हैं। अगर वहाँ से जाके आप अमेज़ॉन में शॉपिंग करते हो तो उस साइट के जो ऑनर है उसको directly Amazon affiliate affiliate marketing के तहत उसको कुछ कमीशन देगा, और ये कमीशन डिपेंड करता है कि कितना क्लिक थ्रू रेट उसके वेबसाइट से अमेज़ॉन पे आता है। सपोज अब कोई वहाँ पे पढ़ने के लिए आया और वहाँ पे जो एड्स दिखाए जा रहे हैं वो स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल नहीं है, तो मतलब वो साइट अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है अमेज़ॉन के एड्स को दिखाने के लिए या अमेज़ॉन की लिंक्स को प्रोवाइड कराने के लिए। बट कहीं पे अगर कोई फैशन की वेबसाइट है तो अगर वहाँ पे लोग फैशन के बारे में जानना है और वहाँ पे अमेज़ॉन के कपड़ों के कुछ ऐड को वो एफिलिएट मार्केटर चलाता है या वैसी लिंक्स देता है जहाँ से आप लोग उसको खरीद सकें, तो वहाँ का क्लिक थ्रू रेट ज़्यादा होगा। तो जिसका, जिस एफिलिएट का क्लिक थ्रू रेट ज़्यादा होता है उसको वो जो कंपनी है जैसे कि अमेज़ॉन, उसको ज़्यादा पैसा देगी, और जिस साइट का क्लिक थ्रू रेट कम होगा, जैसे कि 100 लोगों ने ऐड को देखा और 10 लोगों ने अगर क्लिक किया तो 10% हो जाएगा क्लिक थ्रू रेट। तो जिस वेबसाइट का ज़्यादा होगा उसको ज़्यादा पैसा मिलता है। तो एफिलिएट मार्केटिंग एक इसी तरीके की चीज़ है। आप जितना अच्छा प्लेटफॉर्म बनाओगे, जितने अच्छे से लिंक को लोगों तक दिखाओगे, लोगों तक पहुंचाओगे, उतना ज़्यादा पैसा आपको मिलता है। एफिलिएट मार्केटिंग आज के समय में जो भी स्टूडेंट्स पैसा कमाना चाहते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। एफिलिएट मार्केटिंग का वर्ल्ड बहुत ही बड़ा है, लोग नए नए तरीके से इसका इस्तेमाल करें। इंस्टाग्राम पे भी लोग लिंक वगैरह शेयर करना चाहते हैं, डायरेक्टली मैसेज करके भी लोगों को लिंक देते हैं। तो इंस्टाग्राम पे लिंक वगैरह तो आप ऐसे शेयर कर नहीं पाते, लोग लिंक्डइन का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं, ट्विटर का इस्तेमाल करते हैं। तो एफिलिएट मार्केटिंग बस आपको यही समझना है कि जब भी कोई एक पार्टी किसी थर्ड पार्टी की मदद लेगी ट्रैफिक जनरेट कराने के लिए, तो वो चीज़ होती है एफिलिएट मार्केटिंग। चलिए अब हम लोग समझते हैं वायरल मार्केटिंग क्या होता है। वायरल मार्केटिंग मतलब जैसे आप लोग रेगुलरली सुनते हैं कि कोई कंटेंट यूट्यूब पे वायरल हो गया या वो जो शब्द है वो वायरल हो गया। जैसे कि आप लोग ने सुना होगा कि लोग पूछते हैं कि क्या चल रहा है, तो लोग बोलते हैं कि फॉग चल रहा है। तो फॉग का ये जो वर्ड ऑफ माउथ था कि फॉग चल रहा है, ये पूरी तरीके से वायरल हो गया, सभी लोग इसका इस्तेमाल करने लगे। तो फॉग ने एक बार एक ऐसा वायरल कंटेंट बनाया जिसकी वजह से फॉग का ऑटोमेटिक प्रचार हो गया। तो वायरल मार्केटिंग इसी तरह की एक चीज़ है जिसमें कुछ ऐसे शब्दों को बनाया जाता है जिसको लोग वायरल कर दें, ऑटोमेटिकली लोगों को पसंद आ जाए। जैसे कि अभी आप ऐसे मान के चलो कि जब मोदी जी की गवर्नमेंट आने वाली थी तो मोदी जी ने एक वर्ड निकाला था कि अब की बार मोदी सरकार, तो ये अब की बार मोदी सरकार, ये जो वर्ड है वो लोगों को पसंद आया और लोगों ने बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होके बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जो मोदी जी को ही वोट दे दिए होंगे। या एक बार राहुल गांधी जी ने जब मोदी जी को कहा था कि मोदी जी चौकीदार हैं, तो अगर ऐसा वो काम करते तो ऐसा कैसे हो गया, तो मोदी जी ने खुद कहा कि हाँ मैं भी हूँ चौकीदार, मैं छोटी जाति से आया हूँ लेकिन मैं भी हूँ चौकीदार। तो इस तरीके का मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी का समर्थन करके नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो मार्केट में फैलाई जाती हैं। इससे क्या होता है, जब लोग बहुत ही जल्दी प्रभावित हो जाते हैं, जैसे टाटा स्काई, इसको लगा डाला तो लाइव झिंगा लाला, तो इसको लगा डाला तो लाइव झिंगा लाला। अब आपको ये चीज़ बहुत ही अच्छी लगेगी, तो इसकी वजह से हो सकता है आप जब भी डिटेल्स लगवाना, लगवाने जाए तो आपको पहले जो ख्याल मन में आएगा आपको टाटा स्काई का ही आएगा, क्योंकि आपको उसके जो शब्द थे वो बहुत ही ज़्यादा पसंद आए थे। तो ये सारी चीज़ें वायरल मार्केटिंग के अंदर बनाने की कोशिश की जाती है, बट किसी भी कंपनी को ये नहीं पता होता है कि कौन सी चीज़ वायरल होगी। हर कंपनी ट्राई करती रहती है, लगातार ट्राई करती रहती है और क्या चीज़ वायरल होगी किसी को नहीं पता होता। इसीलिए वायरल मार्केटिंग एक लो कॉस्ट मार्केटिंग तो है, बट ये अफेक्टिव नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि ये तुरंत रिजल्ट दे दे, बट अगर ये सक्सेसफुल हो गया तो ये बहुत ही ज़्यादा रिजल्ट देगा। जैसे फॉग के केस में अगर आप लोग देखें तो आज फॉग सबको ही बोलता है क्या चल रहा है, फॉग चल रहा है। तो ये चीज़ इतनी ज़्यादा वायरल हो चुकी है कि फॉग को अब अपना एडवर्टाइजमेंट बनाने की ज़रूरत ही नहीं हो। अगर वो कई साल तक भी एडवर्टाइजमेंट नहीं बनाएगा तो उसके मार्केट में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो चीज़ इतनी ज़्यादा फैल चुकी है। अब वायरल मार्केटिंग का जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है वो B to C e commerce website में किया जाता है। जो भी बी टू सी, जैसे बिजनेस टू कस्टमर या बिजनेस टू जो हमारे कंज्यूमर हैं, उसमें जो ई कॉमर्स वेबसाइट है जैसे अमेजॉन वगैरह, ये सबसे ज़्यादा वायरल कंटेंट बनाने की कोशिश करती हैं। क्यों ऐसा कोशिश करती हैं? क्योंकि टोटली इंटरनेट से ही सारी कंपेनिंग करती हैं। अगर इनका कोई भी एडवर्टाइजमेंट बहुत ही अच्छे तरीके से वायरल हो जाए, जैसे सपोज कि बिग बिलियन डे आने वाला है या कोई सुपर सेल आने वाली है, तो इसको ये लोग ऐसे बनाते हैं जिससे कि इमोशनली लोग इनसे कनेक्ट हो जाए। कोई दादाजी हैं जो अपने पोते से कह रहे हैं कि मुझे लैपटॉप ले आओ, तो पोते ने बिग बिलियन डेज पे ऑफर देखा और तुरंत ही दादाजी के लिए लैपटॉप ले आया। तो इस तरीके की चीज़ें बनाई जाती इमोशनली ताकि लोग उससे कनेक्ट हो। हो सकता है वो जो एडवर्टाइजमेंट हो लोगों को पसंद आए। तो सबसे जल्दी जो सबसे ज़्यादा फायदा होगा वायरल मार्केटिंग का वो होगा B to C e commerce websites को, क्योंकि जो कंटेंट होता है वो इंटरनेट पर ही वायरल होगा। और सबसे ज़्यादा लोग शॉपिंग भी कहाँ से करेंगे, ई कॉमर्स वेबसाइट से। तो B to C e commerce website सबसे ज़्यादा वायरल कंटेंट बनाने की कोशिश करती हैं। इस बात को आप लोग समझ के चलना है, वायरल मार्केटिंग का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल ई कॉमर्स वेबसाइट करती हैं। नेक्स्ट जो मार्केटिंग टाइप है वो है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग। इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग जैसे कि समझ में आ रहा है कि ऐसे लोगों से मार्केटिंग कराना जो हमारी ब्रांड की ऑडियंस पे अच्छा प्रभाव रखता हो। जैसे कि सपोज हम कोई बैट बनाते हैं और हमारी जो ऑडियंस है जिनको हम बैट बेचते हैं वो हमारे जो बच्चे हैं वो क्रिकेट खेलते हैं, तो उन पे सबसे ज़्यादा प्रभाव किसका होगा? सचिन तेंदुलकर, विराट को-, विराट कोहली या किसी भी ऐसे क्रिकेटर का जिसका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा हो, बहुत अच्छा बैट्समैन हो। तो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग में ऐसे लोगों से डायरेक्टली मार्केटिंग करवाई जाती है। इन, इनसे एक ऐड बनवाया जाता है जिसमें लोग बताते हैं कि मैं ऐसे खेला था तो मैंने ये चीज़ जीती। वो पूरा एक पूरी फिल्म की तरह उस चीज़ को बनाते हैं। इन्फ्लुएंसर मार्केट में कंप्लीट उनसे शो वगैरह भी कराए जाते हैं कि आप अपनी स्टोरी बताइए, और उसमें नीचे बता देंगे कि इस बैट, इस जो बैट बनाने वाली कंपनी है, सपोज कोई एमआरएफ जो है वो बैट बना रही है, तो ये जो प्रोग्राम है वो स्पॉन्सर्ड है एमआरएफ की तरफ से। तो इससे क्या होगा, एमआरएफ उस चीज़ को स्पॉन्सर कर रही है, एमआरएफ का जो एडवर्टाइजमेंट है वो उस वक्त हो रहा है जब उसकी ऑडियंस ही उस चीज़ को देख रही है, सचिन तेंदुलकर को। तो यही होती है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग। हर उस जगह पे पहुंचा जाता है जहां से हम अपनी ऑडियंस, जो हमारी ऑडियंस है, जो हमारे से सामान खरीदती है, वो ऑडियंस किससे इन्फ्लुएंस होती है, उनके थ्रू हम लोग मार्केटिंग करवा सकें। जैसे इसके पहले मैंने आपको बताया था मेगा मार्केटिंग में, मेगा मार्केटिंग में पावरफुल लोगों से या जिनके पास पब्लिक रिलेशन है उनसे मार्केटिंग कराई जाती है। तो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग में हम उन लोग से मार्केटिंग कराते हैं जो हमारी ऑडियंस को खासा इन्फ्लुएंस कर सकता है। ये इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग का बेसिक कॉन्सेप्ट है कि हम सिर्फ अपने ही लोगों तक बिल्कुल पूरे तरीके से कंसंट्रेटेड रहते हैं और उन्हीं लोगों को पकड़ते हैं मार्केटिंग के लिए जो हमारी ऑडियंस पे अच्छा प्रभाव डालेगा। जो फिफ्थ हमारी मार्केटिंग टाइप है वो है रीमार्केटिंग। रीमार्केटिंग क्या होता है, जैसे आपने कभी किसी जगह पे देखा होगा Digital Marketing वर्ल्ड में कि आपने कोई चीज़ सर्च की तो आपको उस चीज़ को ख़रीदना नहीं था, आप वहाँ पे गए और आपने उस चीज़ को ख़रीदा नहीं, तो आपके जो ब्राउज़र है उसकी कुकी में ये चीज़ सेव हो जाती है कि आप यहाँ पे जाके ये जो हिस्ट्री है आपने ये चीज़ देखी थी बट ख़रीदी नहीं। तो जो रीमार्केटिंग है इसी चीज़ का इस्तेमाल करती है, आपके कुकी में से वो डाटा उठाएगी और आपको बार बार वो ऐड दिखाएगी कि हो सकता है आप बार बार अगर उसे देखेंगे तो आप ख़रीद लें, क्योंकि आपने अगर उस चीज़ को देखा है तो आपको उसकी ज़रूरत होगी तभी देखा है। तो रीमार्केटिंग यही काम करती है। या फिर जब रिन्यूअल यूज़ होता है, जब भी आपको वो सामान ख़त्म हो गया तो कुकी में स्टोर डाटा रहता है कि एक महीने में प्रोडक्ट ख़त्म हो जाएगा, तो जस्ट एक महीने बाद आपको दोबारा से वो ऐड दिखाने लगेंगे कि इस बार आप बेटर प्राइस में खरीदो, ये ऑफर ले लो, ये सारी चीज़ें वो लोग ऑटोमेटिकली करते हैं। तो रीमार्केटिंग यही है, या तो रिन्यूड यूज़ ऑफ प्रोडक्ट को दिखाएंगे या तो आपने कोई चीज़ सर्च की है तो उसको बार बार आपको दिखाएंगे ताकि आप ले लो, बार बार आपको परेशान करेंगे। तो रीमार्केटिंग को आप लोग समझे होंगे, सभी के साथ ये चीज़ होती है। तो रीमार्केटिंग को बहुत ही अच्छे से आप लोग याद रखें। रिन्यूअल के लिए भी दिखाया जाता है, प्लस जब भी आपने सर्च किया तो उस चीज़ को दोबारा आप खरीद लो, बिना पेमेंट किए गए उस चीज़ को आप कंप्लीट कर लो, यही चीज़ रीमार्केटिंग में की जाती है। चलिए अब हम लोग समझते हैं vertical marketing system. Vertical marketing system का मतलब है जब भी कोई डिस्ट्रीब्यूशन चैनल फुली कॉपरेट करके चलाया जाए, जो हमारे होल सेलर होते हैं हमारे डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में, प्लस जो रिटेलर जिनसे हमारे कस्टमर सामान खरीद के जाएंगे, और जो हमारा प्रोड्यूसर यानी कि कंपनी, इनके बीच में किस तरीके से ऐसा कॉपरेशन बनाया जाए कि हर एक कंपनी जो चाहती है वो हो जाए, और इसमें जो हमारे रिटेलर हैं और जो हमारे होल सेलर हैं सबको अपना प्रॉफिट भी दिखे और हर एक चीज़ें अच्छे तरीके से हो। तो इसको करने का तीन ऐसा तरीका बनाया गया है जिससे हर एक कंपनी अपने प्रोडक्ट को अपने कस्टमर तक पहुंचाती है। तीन जो तरीके हैं, एक है corporate VMS, vertical marketing system, दूसरा है कॉन्ट्रैक्चुअल वीएमएस, दूसरे में हम लोग कॉन्ट्रैक्ट देते हैं, और तीसरे में हम लोग करते हैं एडमिनिस्टर्ड, उस पर निगरानी रखते हैं। तो ये तीनों जो चीज़ें हैं यही कंट्रोल करेंगे एक प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कॉर्पोरेट जो वीएमएस है वो क्या होता है। तो कॉर्पोरेट वीएमएस में एक ही कंपनी प्रोडक्शन भी करती है, एक ही कंपनी जो है वो आपका डिस्ट्रीब्यूशन भी करेगी, और एक ही कंपनी रिटेलरशिप भी करेगी, जहां से डायरेक्टली जो है लोग सामान खरीद के जाएंगे। तो क-, ऐसी कौन-कौन सी कंपनियां आप लोग को लगेगा कि ऐसी तो बहुत ही कम कंपनियां होंगी और इतना बड़ा जो जिम्मेदारी हर एक कंपनी कैसे कॉपरेट करके निभाएगी। तो कुछ ऐसी कंपनियों के बारे में आप लोग समझ लीजिए, जैसे कि एमवे। एमवे का बहुत लोगों ने जो एडवर्टाइजमेंट है या एमवे के प्रोडक्ट इस्तेमाल किए होंगे, बहुत सारे प्रोडक्ट इसके आ-, आते हैं। अमेरिकन कंपनी ये ब्यूटी प्रोडक्ट ज़्यादा बनाती है। तो एमवे जो है ये कभी भी किसी डिस्ट्रीब्यूटर को जब तक अपने कंपनी का मेंबर ना बना ले या उसको नौकरी ना दे दे, तब तक उसको अपना सामान डिस्ट्रीब्यूट करने को नहीं देगी। उसको ये कंपनी कमीशन ही देती है, बट उसको कभी भी वो किसी सामान को उठाने नहीं देगी कि आप मार्केट से इतना सामान उठाओ और जिस रेट पे चाहते हो बेचो। इस तरीके का एमवे में सिस्टम नहीं होता। एमवे आपको तब सामान बेचने को देगी जब आप उसके एक सेल्स पर्सन बन जाए, तभी आप उसका सामान बेच सकते हैं। तो कॉर्पोरेट में क्या होता है, प्रोडक्शन का काम, डिस्ट्रीब्यूशन का काम और जो रिटेलरशिप का काम है, ये तीनों कंपनी खुद करती है, खुद ब खुद करती है। जैसे डीएचएल है, ये हर जगह पोस्ट वगैरह पहुंचाता है, सब कुछ पहुंचाता है। तो डीएचएल खुद ये काम करता है, हर एक जगह जो चीज़ें चाहिए इसमें डीएचएल में खुद ब खुद लोग पहुं-, करते हैं और सारा काम डीएचएल के एम्प्लॉय करते हैं।
एक जगह से कुरियर उठाना, दूसरी जगह कुरियर पहुंचाना और उनको मैनेज करना, हर एक चीज़ें डीएचएल के एम्प्लॉय करते हैं। इसी तरीके से जो बाटा की कंपनी है, बाटा की कंपनी भी यही काम करती है। बाटा की कंपनी में जो भी जूते बनते हैं वो उनके खुद की दुकान पे ही बिक सकते हैं, बाटा के शोरूम में ही बिकेंगे। बाटा आपको अलग से कोई बाटा की फ्रेंचाइजी लेके उस चीज़ को नहीं बेच सकता, या अगर आप बाटा का प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं तो आपको बाटा से जुड़ना पड़ेगा, आपको उसका एम्प्लॉय बनना पड़ेगा, तभी आप बाटा का प्रोडक्ट बेच सकते हैं। तो ये एक सिस्टम है जिसमें कंपनी सब कुछ खुद ब खुद देखती है ताकि कहीं पे भी कोई फॉल्ट ना आए और कंपनी अपनी जो क्वालिटी है उसमें जो चांसेस होती हैं कॉपी होने की वो सारी चीज़ों को बचा सके। कॉरपोरेट का जो मेन वीएमएस का उद्देश्य होता है कि जो कॉपी हो जाते हैं प्रोडक्ट उनको बचाया जा सके। तो इसीलिए कॉरपोरेट वीएमएस को चुना जाता है जब कोई खास तरीके का प्रोडक्ट बनाती है कोई कंपनी जो चाहती है कि कोई और कॉपी ना कर ले तो कॉरपोरेट वीएमएस को चुनती है। अब इसी तरीके से होता है कॉन्ट्रेक्चुअल वीएमएस। कॉन्ट्रेक्चुअल में क्या होता है, कंपनी किसी को डिस्ट्रीब्यूशन का कॉन्ट्रैक्ट दे देगी या ऐसी कुछ शॉप्स होंगी जिनको दे देगी कि आप हमसे फ्रेंचाइजी ले लो और हमारे नाम पे हमारा प्रोडक्ट बेचो, तो हम आपको सब कुछ बता देंगे कि ये पिज़्ज़ा कैसे बनेगा, ये बर्गर कैसे बनेगा जो आपको बेचना है। आप हमारे नाम की फ्रेंचाइजी लो, लोग ऑटोमेटिकली आएंगे और ऑटोमेटिकली आपके यहाँ जो सेल्स वगैरह वो सब कुछ बढ़ने लगेगी। तो इसमें क्या होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है पाँच से दस साल के लिए। सपोज पाँच साल के आपने फ्रेंचाइजी खरीदा है तो पाँच साल के लिए आपकी जो शोरूम है या जो रेस्टोरेंट है वो आप पिज़्ज़ा हट के नाम से चला सकते हो, डोमिनोज के नाम से चला सकते हो, मैकडोनल्ड्स के नाम से चला सकते हो। ये सभी कंपनियां जो हैं वो फ्रेंचाइजी देती हैं। तो इसमें क्या होता है कि सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होता है, जो फ्रेंचाइजी लेता है, जो कंपनी होती है उसको सिर्फ उसका फ्रेंचाइजी देने का प्रॉफिट होता है। उसके बाद उस कंपनी के जो भी रूल्स वगैरह होते हैं वो भले ही फ्रेंचाइजी को फॉलो करने पड़ते हैं, कुछ परसेंट कमीशन देना पड़ता है सेल्स का, बट सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होता है फ्रेंचाइजी लेने वाले कंपनी को होता है। तो इस तरीके की कंपनियों में अगर देखा जाए तो ये कंपनी बहुत ही बड़े पैमाने पर डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह नहीं कर पाती है, क्योंकि जब तक कोई फ्रेंचाइजी नहीं लेगा तब तक तो हम आ, बिल्कुल से ऐसा खुद से तो हम करने नहीं वाले कि हम अपना पिज़्ज़ा वगैरह खुद से बेचें या सब कुछ अपने से मैनेज करें। एक बार हमने फ्रेंचाइजी ले ली और सेल्स का हम इंटरेस्ट लिए जा रहे हैं, जितने लोगों को लेना है लो। बट इनके प्रोडक्ट खुद इतने महंगे होते हैं कि प्रॉफिट सबको बहुत ही ज़्यादा होता है। तो कॉन्ट्रेक्चुअल जो वीएमएस है वो उसी चीज़ों में अपनाया जाता है जिसमें बहुत ही कम लोग इसका इस्तेमाल भी करते हैं। अब हर कोई रोज़ तो पिज़्ज़ा खाने जाएगा नहीं, रोज़ बर्गर खाने जाएगा नहीं, तो इसीलिए फ्रेंचाइजी वगैरह सिस्टम लाया जाता है कि कुछ खास लोग इसका प्रॉफिट उठा सकें और कंपनी को भी रेगुलरली इसका प्रॉफिट होता रहे।
अब देखिए जो लास्ट सिस्टम होता है वो होता है एडमिनिस्टर्ड। एडमिनिस्टर्ड में क्या किया जाता है कि कोई कंपनी खुद इतनी बड़ी होती है कि उसके डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को बनाने की उसको कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती। ऑटोमेटिकली जो मार्केट में डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं उन्हीं के थ्रू या कुछ शोरूम्स वगैरह में वो खुद जो भी डिस्ट्रीब्यूटर है वो उनके प्रोडक्ट को रख सकते हैं। जैसे कि आपको टाटा मोटर्स का कोई शोरूम खोलेगा और टाटा के सारे गाड़ियों को रख लेगा, उसको टाटा की फ्रेंचाइजी लेने की ज़रूरत नहीं है। वो टाटा का खोलेगा तो उसको पता है कि टाटा के नाम पे हमारी गाड़ियाँ बिक जाएंगी, तो हमको फ्रेंचाइजी जब हमको लेने की ज़रूरत ही नहीं है तो हम क्यों फ्रेंचाइजी, अगर हमको आगे चल के दूसरी कोई चीज़ें रखनी होगी अपने शोरूम में तो हम लोग रख सकते हैं। तो इसमें वही चीज़ होती है, production and distribution channel are affected by the size and power of one of them. या तो प्रोडक्शन जहाँ पे वो बहुत ही ज़्यादा होता है, बहुत ही लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन होता है, या तो डिस्ट्रीब्यूशन जो चैनल होता है उसकी पावर बहुत ही अच्छी होती है। तो ये दोनों एक दूसरे पे इफेक्ट डाल सकते हैं। जैसे कि इसमें सपोज प्रोडक्शन कम हुआ तो डिस्ट्रीब्यूटर जो वो हमेशा कहेगा कि हमको इतना चाहिए, इतने जो गाड़ियां हैं इतने समय में चाहिए हमको बेचना है। या जैसे प्रॉक्टर एंड गैम्बल हो गया, ये अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट बनाता है, एरियल वगैरह सब कुछ बनाता है। तो इसमें कभी ये हो सकता है कि जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं अगर उनको टाइम पे डिलीवरी ना मिले तो इनकी डिस्ट्रीब्यूटरशिप छोड़ के दूसरे के पकड़ लेंगे, क्योंकि हर एक जो डिस्ट्रीब्यूटर वो पैसा कमाना चाहता है, उसको प्रोडक्ट मिलेगा तभी कमाएगा, और यहाँ पे कोई कॉन्ट्रैक्ट तो होता नहीं है। तो इसमें क्या होता है कि जब भी हमारा प्रोडक्शन का पावर ज़्यादा होगा तभी इस तरीके के वीएमएस को अपनाया जाता है, एडमिनिस्टर्ड वीएमएस को। इसमें बस ये होता है कि जब कंपनियां खुद इतनी बड़ी होती हैं और लार्ज स्केल पे उनको डिस्ट्रीब्यूटर चाहिए होते हैं तो वो लोग परवाह नहीं करती कि किसी एक डिस्ट्रीब्यूटर को हम लोग कॉन्ट्रैक्ट दें, वो जो मार्केट में पहले डिस्ट्रीब्यूटर है उनको पकड़ लेती हैं। चलिए अब हम लोग समझते हैं Market Driven Strategy. इसके पहले मैंने आपको कस्टमर ड्रिवन स्ट्रेटजी बताई थी मार्केटिंग की। अब ये जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी है ये मार्केट पे डिपेंडेंट है, यहाँ पे कस्टमर को फोकस में नहीं रखा गया है, मार्केट को फोकस में रखा गया है। तो ये कौन सी स्ट्रेटजी है? जब भी हम लोग को मार्केट में उतरना है, किसी प्रोडक्ट को लेके किसी भी नए मार्केट में उतरना है, तो हमको कौन-कौन से प्रोसीजर अपनाने पड़ेंगे जिससे हम उस मार्केट में एफिशिएंटली वर्क कर सकें। तो सबसे पहला जो प्रोसीजर होगा वो है मार्केट का सेगमेंटेशन। सबसे पहले आप जितने भी मार्केट अवेलेबल हैं उसमें से आप मार्केट को डिवाइड करेंगे, और मार्केट को डिवाइड करने के बाद जो भी आपका टारगेट मार्केट निकलता है उसमें आप अपने अप्रोचेबल ग्रुप को खोजेंगे कि इस ग्रुप में से इतने सारे लोगों में से हम इस मार्केट के किस ग्रुप को पकड़ने वाले हैं। इसको कहेंगे निश पकड़ना। अपना निश पकड़ना मतलब अपना स्पेशलाइजेशन पकड़ना।
तो मार्केट सेगमेंटेशन में सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि हम लोग कहाँ से एंट्री लेने वाले हैं, क्योंकि हर जगह अगर हम अपनी चीज़ें उतार देंगे तो वो नहीं बिकेगी। सबसे पहले हमको वहाँ उतरना चाहिए जहाँ पे हमको इनिशियल सेल्स आने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो मार्केट सेगमेंटेशन में यही करते हैं, अपने टारगेट मार्केट को इस तरीके से डिवाइड करते हैं जिसमें अपने अप्रोचेबल ग्रुप को हम लोग समझ सकें कि इन्हें हम लोग को अप्रोच करना है, ताकि उन्हीं के हिसाब से जो भी चीज़ें हम लोग आसानी से सेल कर सकें। ये जो डिवीज़न है डेमोग्राफिक भी हो सकता है, ज्योग्राफी के आधार पर किस जगह पे हमको ये चीज़ें बेचनी, कौन सा हमारा प्रोडक्ट है, या नीड्स प्रायोरिटीज़ के आधार पर, कॉमन इंटरेस्ट के आधार पर चीज़ें बनाई जाती है, या साइकोग्राफिक या बिहेवियर, किस तरीके का बिहेवियर कहाँ के लोग रखते हैं, वो हमारे प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं कि नहीं, इसके आधार पर भी सेगमेंटेशन किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें बस इसलिए इस्तेमाल कर की जाती हैं कि हम लोग कस्टमर को एनालाइज कर सकें कि कौन सा कस्टमर हमारा प्रोडक्ट खरीदेगा, किस मार्केट के कौन से कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को इनिशियली खरीद सकते हैं। इसको एनालाइज करने के बाद हम लोग उस मार्केट को टारगेट करेंगे। अब मार्केट को टारगेट करना मतलब अब जो हमारा टोटल मार्केट है, इंटायर मार्केट है, अब उसमें से हम लोग क्या क्या चीज़ें वहाँ पे बेच सकते हैं। सपोज हमारे पास दस तरीके के प्रोडक्ट हैं, अब उस दस तरीके के प्रोडक्ट में से हम लोग किन बायर को कौन सा प्रोडक्ट बेच सकते हैं। तो टारगेट मार्केट मतलब जो हमारी टोटल मार्केट थी उसमें से दस हमको ऐसे लोग मिल गए, दस ऐसे बायर मिले जिनको हम अपने कुछ प्रोडक्ट को बेच सकते हैं। तो यही हुआ हमारा मार्केट टारगेटिंग। मार्केट टारगेटिंग मतलब मार्केट में हम लोग घुसने का प्रयास करेंगे। अभी तक हम लोग ने मार्केट को सेगमेंट किया, अभी तक हम उससे घुसे नहीं थे। अब मार्केट टारगेटिंग में हम लोग क्या करते हैं, मार्केट में घुसते हैं और उन लोगों को पकड़ते हैं। मार्केट में घुसने के बाद हम लोग उनको ऐसा कॉस्ट देते हैं कि वो उनको सेटिस्फैक्ट्री लगे और हमारे प्रोडक्ट को वो लोग खरीदें। तो पहली चीज़ मार्केट को टारगेट किए, फिर मार्केट में घुसे और उनको ऐसा कॉस्ट दिए कि हम लोग मार्केट में पेनिट्रेट कर सकें। जब भी कोई कंपनी लो प्राइस पे किसी भी चीज़ को बेचती है तो उसका उद्देश्य होता है मार्केट पेनिट्रेशन। तो मार्केट टारगेटिंग इसी चीज़ चीज़ का नाम है। वो सारे लोगों को हम लोग टारगेट करना स्टार्ट कर सक देते हैं जिनको हम लोग प्रोडक्ट बेच सकते हैं। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसके बाद हम लोग करते हैं पोजीशनिंग। अब प्रोडक्ट हमने बेच दिया, अब प्रोडक्ट बेचने के बाद जब हमने प्रोडक्ट बेचा तो अब उन लोगों के दिमाग में हमारे कंपनी की जो ब्रांड इमेज है वो कैसी बनेगी, इसके बारे में भी हमको सोचना पड़ेगा। अगर हम बहुत ही सस्ता प्रोडक्ट बेच रहे हैं, वहाँ पे हायर इनकम के लोग रह रहे हैं, तो वहाँ के लोगों को यही लगेगा कि ये इतना सस्ता प्रोडक्ट है तो ये किसी ख़राब कंपनी का होगा और इसकी क्वालिटी बहुत ही ख़राब होगी। तो हमको ये सब चीज़ें देखना पड़ता है कि हम अपनी पैकेजिंग कैसी करते हैं, हम अपना जो शोरूम वगैरह जहाँ पे हम प्रोडक्ट बेच रहे हैं वो कैसा दिखता है, जो हमारे ब्रांड की इमेज है हम लोगों के मन में कैसी बना रहे हैं, इसी को कहा जाता है पोजीशनिंग।
पोजीशनिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसमें प्रोडक्ट को पोजीशन किया जाता है कि जो कस्टमर है उसके माइंड में एक ऐसी इमेज बने जो हमारे ब्रांड की सही इमेज या अच्छी इमेज को दिखा सके। तो पोजीशनिंग का मतलब कस्टमर के माइंड में अपनी इमेज को पोजीशन करना। फिर इसके बाद क्या किया जाता है, हमने पोजीशन कर लिया, सब कुछ कर लिया, अब हम लोग क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन स्ट्रेटजी अपनाएंगे। अब हमने ये बता दिया कि हमारा प्रोडक्ट अच्छा है, हमारी ब्रांड अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, बट कस्टमर बोलेगा कि ठीक है तुम्हारा अच्छा है लेकिन उसका भी तो अच्छा है, तुम्हारा अच्छा है तो इनका भी तो अच्छा है। तो हमको अब ये बताना पड़ेगा कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो उनके प्रोडक्ट से कैसे अलग है। जब तक आप कुछ डिफरेंशिएशन स्ट्रेटजी लेके नहीं आते हैं, जब तक आप कहीं पे अलग नहीं दिखते हैं, तो लोगों का ध्यान आप पे कभी भी नहीं जाता है। तो डिफरेंशिएशन में आपको यही चीज़ बतानी पड़ती है कि आप अपने कंपटीटर से किस तरीके से अलग हैं और आपके कंपटीटर और आप में मेन डिफरेंस जो है वो क्या है। यही चीज़ आपको आपके क्लाइंट्स को, आपके कस्टमर को पकड़ने में मदद करेगा। हो सकता है आपको जो डिफरेंस हो कुछ कस्टमर्स को बहुत ही पसंद आए, वो लोग वही चीज़ चाहते थे तो वो आपके पास चले आएंगे। तो डिफरेंशिएशन में हम लोग अपने आप को अलग दिखाने की कोशिश करते हैं और पोजीशनिंग में हम लोग अपनी अच्छी इमेज को बनाने की प्रयास जो है वो करते हैं। जो हम पोजीशन करते हैं अपने इमेज को कस्टमर के माइंड में, वो हम लोग पोजीशनिंग में करते हैं और डिफरेंशिएशन में हम लोग उस इमेज को अलग बनाने की कोशिश करते हैं। इन चार स्ट्रेटजी को आप लोग समझे होंगे। इसी तरीके से किसी मार्केट में इंटर किया जाता है और मार्केट के अंदर इंटर करने के बाद इस तरीके से कंपनियां वहां पे सस्टेन करती हैं। अभी कंपनियां ग्रोथ नहीं कर रही हैं, अभी सिर्फ सस्टेन कर रही हैं। अब ये सस्टेन कर ली, अब सस्टेन करने के बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आएगी वो आएगी ग्रोथ की। तो जब कंपनी को ग्रोथ करना होगा तो अब वो क्या करेगी, अब वो Product/Market Expansion Grid का इस्तेमाल करेगी। Product/Market Expansion Grid को एनसॉफ मैट्रिक्स भी कहते हैं और ये कंपनी तब इस्तेमाल करती है जब वो मार्केट में पूरी तरीके से सस्टेन कर गई हो, अब वो अपने प्रॉफिट को बढ़ाना चाहती है, ग्रोथ को बढ़ाना चाहती है। तो Product/Market Expansion Grid हमको इस चीज़ में मदद करेगा। अब ये कैसे मदद करेगा? Product/Market Expansion Grid में जो पहली पॉइंट होती है वो है मार्केट पेनिट्रेशन। जैसे मैंने आपको पहले बताया था मार्केट को टारगेट करना, उसमें हम लोग पेनिट्रेट करेंगे। तो पहली ही पॉइंट कहती है कि जब आप कहीं पे सस्टेन कर रहे हो तो आप उसमें पेनिट्रेट करते जाओ। जो भी प्रोडक्ट आपके पास है पहले उसको लगातार आप मेंटेन करो, लगातार अपने कस्टमर जो है उनसे आप अच्छा बिहेवियर बना के रखो ताकि आपका जो रिटेंशन रेट है वो अच्छा हो, लोग आपके पास बार बार आए।
इसके बाद आप लोग क्या करोगे, इसके बाद आप कोई आप प्रोडक्ट डेवलपमेंट पे ध्यान दो। अभी तक प्रोडक्ट डेवलपमेंट का मतलब है या तो आप कोई प्रोडक्ट नया लेके आओ, या तो अगर आप एक कंपनी है तो आप किसी नए प्रोडक्ट को डेवलप करें। तो प्रोडक्ट डेवलपमेंट में हम लोग किसी नए प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करेंगे एग्जिस्टिंग मार्केट में। अब मार्केट में हम लोग पेनिट्रेट हो चुके हैं, हमारा रेगुलरली बहुत ही अच्छा काम चल रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, प्रोडक्ट का डेवलपमेंट, एक नया प्रोडक्ट लेके आएंगे। पेनिट्रेट होने के बाद सबसे पहली जो रिस्क हम लोग लेंगे, जो प्रोडक्ट बिक रहा है उसके साथ हम एक नया प्रोडक्ट लेके आएंगे, उसको भी बेचने की कोशिश करेंगे। अब सपोज वो प्रोडक्ट बिक, बिक गया, तो अब जब वो प्रोडक्ट बिक गया तो अब हम लोग उसका भी मार्केट डेवलपमेंट करेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, उस प्रोडक्ट को, जितने भी हमारे प्रोडक्ट हैं, अब हमारे पास जितने भी प्रोडक्ट हैं, अब हम उसको नए मार्केट में भी लेके जाएंगे, कोशिश करेंगे नए लोगों को भी टारगेट करें। नया मार्केट का मतलब ये नहीं होता है कि किसी दुकान में घुस जाना, नया मार्केट का मतलब ये होगा कि आप नए लोगों को टारगेट करें। तो अब आपके पास जितने भी चीज़ें हैं पुरानी और नई, आपने नया प्रोडक्ट अभी पीछे इंट्रोड्यूस किया और उसके बाद आपको अगला जो स्टेप लेना है वो लेना है मार्केट डेवलपमेंट। अब जितने भी प्रोडक्ट आपके पास है उनके साथ आप किसी नए मार्केट में इंटर मारोगे, उसको कहेंगे मार्केट डेवलपमेंट। तो अब आप अपना जो मार्केट है उसको बढ़ाओगे। सबसे पहले क्या किए, एग्जिस्टिंग मार्केट में पेनिट्रेट किए, अपनी सेल्स को रेगुलर किए, फिर कुछ नया प्रोडक्ट ला के लोगों को बेचे। अब जब देखें नया प्रोडक्ट भी बिकने लगा तो अब क्या करेंगे, और लोगों को लेके आएंगे और लोगों को बेचने की कोशिश करेंगे, इसको कहेंगे मार्केट डेवलपमेंट। अब सपोज और लोग भी आपका प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, तो अब क्या करोगे आप लोग और लोगों को फिर लेके आओगे और नया प्रोडक्ट भी लेके आओगे। तो अब आप क्या करोगे, डाइवर्सिफिकेशन कर दोगे, हर चीज़ बिल्कुल अलग कर दोगे। अभी तक आप कुछ उन्हीं लोगों में टिके हुए थे, उन्हीं प्रोडक्ट में टिके हुए थे, बट अब क्या करोगे, जब सब कुछ होने लगा, आपका मार्केट डेवलपमेंट भी हो गया, आप काफ़ी लोगों तक फैल गए, तो अब आपको नया प्रोडक्ट लेके आना चाहिए और फिर से नए लोगों को टारगेट करना चाहिए। तो जब इस साइकिल को आप बार बार रिपीट करेंगे, पहले पेनिट्रेट किए, फिर पेनिट्रेट करने के बाद आप प्रोडक्ट का डेवलपमेंट करेंगे, फिर प्रोडक्ट का डेवलपमेंट करने के बाद आप मार्केट का डेवलपमेंट करें और फिर उसके बाद डाइवर्सिफिकेशन करें। तो ये साइकिल अगर आप रिपीट करते रहेंगे तो आपका ग्रोथ लगातार होता रहेगा। ये एक ऐसी मैट्रिक्स बताई गई जिससे बिजनेसेस फेल नहीं होते हैं ग्रोथ करने में और उनको बहुत ही ईजिली ग्रोथ मिल जाती है। अब देखिए Product/Market Expansion Grid के बाद अब हम लोग समझेंगे Marketing Process Management क्या होता है।
अब देखिए Marketing Process Management, अब ये मार्केटिंग टीम होती है, हर एक कंपनी की खुद की मार्केटिंग टीम होती है। अब मार्केटिंग टीम और सेल्स टीम अलग अलग होती है। मार्केटिंग टीम का काम होता है कस्टमर पकड़ना, कस्टमर का डाटाबेस लेके आना, उनके लिए स्ट्रेटजी बनाना, ये सब चीज जो काम होता है वो मार्केटिंग टीम का होता है। और सेल्स टीम का काम होता है उनको जाके वो प्रोडक्ट बेचना। तो मार्केटिंग टीम किस तरीके से अपने सारे चीज़ों को मैनेज करती है, इसको हम लोग बोलते हैं Marketing Process Management. सबसे पहली चीज आती है supply chain management. Supply chain management क्या है? प्रोडक्शन से लेकर एंड डिलीवरी ऑफ प्रोडक्ट, जब तक कस्टमर तक प्रोडक्ट नहीं पहुंच जाता, इसको कंप्लीटली मैनेज करने के लिए एक सेंट्रल बॉडी बनाई जाती है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट SCM। इन सभी चीज़ों का आपके एग्जाम में फुल फॉर्म भी आ सकता है। SCM का फुल फॉर्म क्या है, VMS का। अब VMS का तो दो फुल फॉर्म हो गया, वेंडर मैनेजमेंट सिस्टम भी हो गया, और अभी हम लोग ने पीछे पढ़ा Vertical Marketing System, तो वो दोनों फुल फॉर्म हो जाएगा। जो ऑप्शन होगा आप लोग को उस पर टिक मार देना है। तो supply chain management, supply chain management हम लोग क्या करेंगे, प्रोडक्शन से लेकर डिलीवरी ऑफ गुड तक, जब तक हमको जो गुड है हमने पहुंचा नहीं दिया जहां पे हमको पहुंचाना था और कस्टमर ने उसको खरीद नहीं लिया, वहां तक के सारे प्रोसेस को हम लोग उसमें देखेंगे सेंट्रली। अब इसमें अलग-अलग चीजें हो जाएंगी। अब इसमें एक हो जाएगा vendor management system. Vendor management system में क्या होगा, अब जिनको जिनको हम लोग ने कॉन्ट्रैक्ट दिया है, हम लोग रेगुलरली चेक करेंगे कि उनका काम कैसा चल रहा है। अगर उनका काम अच्छा नहीं चल रहा है तो उनको बताएंगे कि आप ऐसा इंप्रूवमेंट करो क्योंकि हमको ये चीज़ अचीव करनी है। ये काम कौन बताएगा, सप्लाई चेन मैनेजमेंट की टीम बता देगी। अब वेंडर मैनेजमेंट की जो टीम है वो सिर्फ यही देखती रहती है कि जो कॉन्ट्रैक्ट हमने दिए हैं उस पर प्रोग्रेस कितना हुआ है, और इस तरह की सारी चीज़ों को सुधारने की कोशिश करती है अगर जो हमारे वेंडर्स हैं वो अच्छा काम नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट जो होता है वो लॉजिस्ट लॉजिस्टिक्स टीम होती है। अब लॉजिस्टिक्स टीम क्या करती है, ये सभी जो सामान है उसको स्टोर करके आपके कंपनी से उठाएगी, उसको स्टोर करेगी और जहाँ पे लेके जाना है उसको पहुंचाएगी। तो मेन ट्रांसपोर्टेशन का काम कौन करेगा, लॉजिस्टिक्स की टीम। लॉजिस्टिक्स की टीम हर एक चीज़ों को देखेगी कहाँ कहाँ प्रोडक्ट पहुंचाना है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट टीम की क्या स्ट्रेटजी है, कहाँ कहाँ इन चीज़ों को पहुंचाना है, वेंडर मैनेजमेंट सिस्टम कैसे काम कर रहा है, इसमें कौन हमारे कॉन्ट्रैक्ट पे डिस्ट्रीब्यूशन करने वाला है, कौन यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट पे सामान लेके जाने वाला है, ये सब डाटा वेंडर मैनेजमेंट सिस्टम से मिल जाएगा। और लॉजिस्टिक्स टीम बस उन सामान को वहाँ से उनके ऊपर लोड करवाएगी और जहाँ पे जाना है वहाँ पे उस चीज़ को उतरवाएगी। उसमें एक स्टाफ कंपनी का होगा या फिर कॉन्ट्रैक्ट का जो अगर डिस्ट्रीब्यूशन रखा हुआ है तो उनका होगा। अब जो फोर्थ पॉइंट है वो है डिस्ट्रीब्यूशन, ट्रांसपोर्ट करवा दिया। अब डिस्ट्रीब्यूशन, अब डिस्ट्रीब्यूशन कैसे किया जाता है? रिटेलर्स को अलग अलग जाके डिस्ट्रीब्यूट करने के पहले होलसेलर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। होलसेलर फिर देता है स्मॉल डिस्ट्रीब्यूटर को, स्मॉल डिस्ट्रीब्यूटर दे देते हैं रिटेलर को। तो ये हो जाता है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। लॉजिस्टिक सामान लेके चली गई होलसेलर के पास। अब होलसेलर कुछ डिस्ट्रीब्यूटर को दे देगा रिटेलर तक पहुंचाने के लिए। अब जो रिटेलर्स तक सामान पहुंचाना है उसकी भी कुछ डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटजी होती है, किन किन तरीके से सामान को पहुंचाया जाता है। तो सबसे पहली जो स्ट्रेटजी होती है वो होती है extensive distribution, sorry extensive distribution. Extensive distribution में क्या किया जाता है, किसी भी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन को हम लोग लगातार लोगों तक पहुंचाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि हर एक शॉप वगैरह पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है कि फ़ोन पे का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आप ये वाला एक सिस्टम होता है जिसमें आपको स्कैन कोड लगा के फ़ोन पे देता है। या आप लोगों ने कहा कि कोल्ड ड्रिंक की जो कंपनीज होती हैं वो किसी एक बहुत ही अच्छे एक्टर की एक इमेज को हर एक शॉप के बाहर लगा देंगी। तो एक्सटेंसिव डिस्ट्रीब्यूशन में यही चीज़ की जाती है। इसमें क्या किया जाता है कि कोई प्रोडक्ट आने वाला है उस चीज़ की इंफॉर्मेशन को सबसे पहले उस शॉप पे लगाया जाता है। अभी तक किसी गुड्स और सर्विसेज का यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया जाता है। इसके बाद जो है बाद में डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, बट पहले क्या करते हैं उसकी इंफॉर्मेशन को जगह जगह लगाया जाता है। जैसे फर्स्ट इमेज में आप देखिए, फर्स्ट इमेज में कोका कोला का ये एक्सटेंसिव डिस्ट्रीब्यूशन है जिसमें लिखा है आई हैव किस्ड मैरिलिन। तो ये एक एक्सटेंसिव डिस्ट्रीब्यूशन है जिसमें बताया जा रहा है कि कोका कोला आने वाला है and Marilyn is drinking Coca Cola and Coca Cola has kissed Marilyn. तो ये एक ऐसी चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है ताकि लोगों को पता रहे कि यहाँ पे आने वाले समय में कोल्ड ड्रिंक बिकने वाली है। अब इंटेंसिव डिस्ट्रीब्यूशन में क्या करेंगे, इसमें हर एक छोटी से बड़ी जगह को हम लोग सामान बेचते जाएंगे। इंटेंसिव का मतलब ही होता है काफ़ी भारी स्केल पे, तो छोटी से बड़ी जगह तक हम लोग सामान बेचते जा रहे हैं। इसको आप ऐसे समझिए कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कोल्ड ड्रिंक हो गया, सिगरेट्स हो गई, अब ये आपको छोटी से बड़ी हर शॉप पे मिल जाएगी। तो इंटेंसिव डिस्ट्रीब्यूशन में इस तरीके के प्रोडक्ट बेचे जाते हैं जो हर एक जगह डिमांड होती है, हर एक जगह लोग खरीदते हैं। ऐसी चीज़ों को इंटेंसिव डिस्ट्रीब्यूशन के स्ट्रेटजी से पहुंचाया जाता है। फिर इसके बाद क्या होता है, सेलेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन। सेलेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिनको लोग कम उनको ज़रूरत पड़ती है। जैसे किसी खास किसी जो आप मान चलिए रोलेक्स की वॉचेस हैं, ठीक है, तो अब रोलेक्स की वॉचेस तो आप मान के चलिए अगर कुछ ही जगह पे रहेंगी तो इनको बहुत ही कम ही लोग को इस्तेमाल, बहुत कम लोग खरीदते हैं। तो ये सारी चीज़ें सेलेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन में डाल दी जाती हैं। एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन में भी एक इसी तरीके की चीज़ों को बनाया जाता है, बट एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ही लिमिटेड होता है। मतलब रेयरली कोई ऐसी जगह होगी जहाँ पे आपको प्रोडक्ट मिलेगा। जैसे अगर आप इंडिया में फरारी खोजने जाएं तो आपको नहीं मिलेगा हर शहर में, आपको हार्ले डेविडसन की बाइक हर जगह नहीं मिलेगी, तो ये रेयरली मिलती है। ये एक एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन है। बट रोलेक्स की जो वॉचेस वो बड़े-बड़े शहरों में आपको शोरूम वगैरह पे मिल जाती हैं। तो सेलेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन में हर एक शहर तक सामान पहुंचाया जाता है, बट एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन में पूरे कंट्री में ही कुछ ही जगह पे सामान पहुंचाया जाता है। जिसको लेना है वो उस शहर में आकर उस सामान को खरीदे तभी ले सकता है। एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन उन्हीं प्रोडक्ट का खरीदा जाता है जो बहुत ही महंगे होते हैं और वो क्लासिफाइड लोगों के लिए ही होते हैं, जो इनोवेटर्स के लिए होते हैं, उन्हीं के लिए एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है। ऐसे प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है कि कुछ ही जगह पे वो प्रोडक्ट पहुंच सके। डिस्ट्रीब्यूशन की जो मैंने आपको ये सारी स्ट्रेटजी बताई है ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इनको आप लोग बिल्कुल ध्यान से देख के जाइएगा। और इस लेक्चर में जितनी भी चीज़ें बताई गई हैं एक एक पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक एक पॉइंट से आपको क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने एक एक पॉइंट को आपको समझाया। इन सभी पॉइंट्स के आप नोट्स भी बना सकते हैं अगर आप चाहते हैं, या फिर आप जो हमारा पीडीएफ हो टेलीग्राम चैनल से फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। वहाँ पे अगर आप हमसे कोई डाउट पूछना चाहते हैं, आपको कोई भी डाउट होता है इस लेक्चर से या प्रीवियस लेक्चर से, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। तो चलिए, thank you for watching today's video. मिलते हैं अब हम लोग हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।